नमस्कार साथियों, आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, फिर चाहे वो UPSC हो या फिर आप देखते हैं स्टेट लेवल के तब, तमाम एग्जाम होते हैं, उनकी तैयारी की बात कर लीजिए, स्टेट PCS भी होते रहते हैं। तो आज हम लोग खासकर उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्य है और इसकी राजधानी लखनऊ है। और आप सभी को मालूम होगा कि राजनीति की दृष्टि से भी उत्तर प्रदेश बहुत ज़रूरी है। आप देखेंगे विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं। और आप लोग देखेंगे तो सबसे ज़्यादा सभी राज्यों की अगर तुलना करें ना तो सबसे ज़्यादा आपको विधानसभा में यही सीटें देखने को मिलेगी, विधान परिषद में भी, राज्यसभा में, लोकसभा में। और आप लोग अपने प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के देखेंगे ना तो उसमें से अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए हैं। पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब को लीजिए। ये आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के बनारस इनका संसदीय क्षेत्र है। तो उत्तर प्रदेश के तमाम एग्जाम होते हैं जिसमें आप देखेंगे कि आपका UPPCS हो गया, फिर चाहे आपका रो हो गया, एआरओ हो गया जिसे आप लोग, या फिर UPSC block education officer exam, ACF, R, RFO, या फिर आप देखिए DIET, UPPCS E exam होता है, मेडिकल ऑफिसर का एग्जाम होता है, एग्रीकल्चर सर्विस का एग्जाम होता है, स्टाफ नर्स का एग्जाम होता है, या फिर आप देखिएगा पीईटी का UP triple S C, triple S C PET exam होता है, UP triple S C lower PCS होता है आपका, या फिर आप देखते हैं कि विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर हो गया, ग्राम विकास अधिकारी जिसे आप लोग कह देते हैं, लेखपाल हो गया, जूनियर असिस्टेंट हो गया, फॉरेस्ट गाइड का हो गया, या फिर आप मंडी इंस्पेक्टर हो गया, या फिर आप देखिए कि नगर निगम ग्रुप सी का एग्जाम हो गया, यूपी पुलिस दरोगा एसआई का एग्जाम हो गया, जेल वार्डन का एग्जाम हो गया, होम गार्ड का एग्जाम हो गया। इस तरह की लिस्ट अगर हम लोग यूपी टीईटी, टीजीटी, इस तरह के तमाम एग्जाम की लिस्ट आप लोग बना सकते हैं। तो आज जो हम लोग कवर करने वाले हैं उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान, ये सब भी आपके एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। और उत्तर प्रदेश का अगर एग्जाम दे रहे होंगे तो आप लोगों को मालूम होगा कि अच्छी खासी संख्या में उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, इसमें कोई दोहरा नहीं है। और इसीलिए आपसे बोलता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, आप लोगों को मालूम चल जाएगा इससे कि कहाँ से कौन से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के लिए हम लोगों ने एक आपकी युक्ति पुस्तक आती है उत्तर प्रदेश मिनी जीके के नाम से, इसको हम लोग कवर करने वाले हैं और आप लोगों के लिए ही एक तरह से ये बुक्स मंगाई हुई है। तो इसलिए आप देखिए कि मुझे लगता है, मेरा ऐसा मानना है देखिए कि आपको मटेरियल मिलना चाहिए, चाहिए स्टडी, Study Material मिल जाना चाहिए। वो कहाँ से आ रहा है, कैसे आ रहा है, ये मायने नहीं रखता है। और ख़ासकर उन लोगों के लिए जो आप देखिए गांव की तरफ रहते हैं और जिनके पास इस तरह की बुक नहीं पहुंच पा रही हैं, तो उनके लिए काफ़ी फ़ायदे पहुंचाएंगी। और सभी उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या, तो उत्तर प्रदेश को देखेंगे, एक सामान्य जानकारी उसके बारे में पहले चैप्टर में जानेंगे। उत्तर प्रदेश का इतिहास देखेंगे, भौतिक, भौतिक स्वरूप देखेंगे, नदियां देखेंगे, कृषि देखेंगे, खनिज देखेंगे, उद्योग धंधे देखेंगे, जनसंख्या देखेंगे, शिक्षा देखेंगे, परिवहन एवं संचार देखेंगे, वन राष्ट्रीय अभ्यारण्य उद्यान के बारे में जानेंगे, समाचार पत्र पत्रिकाओं के बारे में जानेंगे, जनजातियां देखेंगे, मेले गीत उत्सव देखेंगे, संग्रहालय अकादमियां देखेंगे हम लोग, और आपका शासन व्यवस्था देखेंगे। उत्तर प्रदेश की जो और भी महत्वपूर्ण घटनाएं होंगी उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे। थोड़ा हम लोग जल्दी पढ़ने की कोशिश करेंगे, इसलिए आप लोगों को एडजस्ट, एडजस्ट करना है। और कोई सुझाव हो आप लोगों का तो वो भी आप लोग बीच-बीच में बताते रहिएगा। कोशिश रहेगी कि बहुत जल्दी इसे कवर किया जाए, कि आप देखिए एक तरह से आप लोग रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्लास को अपने पास रख सकते हैं। बिना टाइम गवाए हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश, ये राजनीतिक मानचित्र है। ये आप देखिए हरियाणा हो गया, उत्तराखंड हो गया, और इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। बिहार हो गया, झारखंड हो गया, ये आप देखिए मणिपुर हो गया, क्या हो गया मणिपुर, छत्तीसगढ़, और आप देखेंगे राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, इन सभी सीमा लगती है इन सभी राज्यों से। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, कई बार पूछ लेता है कि इसकी सीमा कहाँ लगती है, कैसी लगती है। अगर आप देखें तो सहारनपुर जिले देख लीजिए, मुजफ्फरनगर, शामली, बिजनौर, अमरोहा, मेरठ, हापुड़, बागपत, गाजियाबाद, ये आप देखें गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, ये मुरादाबाद, फिर अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा, फिरोजाबाद, एटा, कासगंज, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर और खीरी, हरदोई, फर्रुखाबाद, ये कन्नौज, इटावा, औरैया, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, हमीरपुर, ये आप देखें कानपुर नगर, उन्नाव, लखनऊ, सीतापुर, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, मिर्जापुर, और आप देखें बनारस, रविदास, जौनपुर, रविदास नगर, जौनपुर, आजमगढ़, मऊ और गोरखपुर, संत कबीर नगर, बस्ती, गोंडा, बाराबंकी, रायबरेली, फतेहपुर, बांदा और आप देखें कौशाम्बी, चित्रकूट, इलाहाबाद, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, अमेठी, फैजाबाद और अंबेडकर नगर। इस तरह से आपके टोटल सोनभद्र यहाँ आप देखेंगे टोटल आपके पचहत्तर जिले हैं, अठारह संभाग हैं। कितने? अठारह संभाग हैं आपके और टोटल पचहत्तर जिले हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड दो और आप देखेंगे बिहार तीन, झारखंड चार, छत्तीसगढ़ पाँच, मध्य प्रदेश छः और राजस्थान सात, हरियाणा आठ और दिल्ली आपका नौ। नौ राज्यों से सीमा लगती है, आठ राज्यों एक केंद्र शासित प्रदेश से इसकी उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है। ये आप लोग याद रख सकते हैं। राज्य की बात करें तो आप सभी जानते हैं उत्तर प्रदेश के नाम से जानते हैं। राज्य का पूर्व का नाम संयुक्त प्रांत है और राज्य का पुनर्गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। राजधानी आप देखेंगे लखनऊ है। राज्य दिवस चौबीस जनवरी को मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस जनवरी को। क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। राजभाषा है हिंदू, उर्दू दूसरी राजभाषा है। उच्च न्यायालय इलाहाबाद है, इसकी खंडपीठ लखनऊ में है। कुल मंडल अठारह हैं, जिला आपके पचहत्तर हैं। विधानसभा द्विसदनीय है, विधानसभा भी है, विधान परिषद भी है। विधान परिषद के सदस्यों की संख्या आप देखें तो सौ है टोटल। विधान परिषद सदस्यों की संख्या देखें तो चार सौ तीन है। एंग्लो इंडियन का खत्म हो गया है प्रावधान, ठीक है, तो चार सौ तीन है। लोकसभा में आपके अस्सी है, राज्यसभा में इकतीस हैं। कितने? इकतीस हैं। और उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री आप देखेंगे गोविंद बल्लभ पंत थे। प्रथम राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू। स्थिति विस्तार की बात करें तो भारत के उत्तर में तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से आप देखेंगे तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश और सतहत्तर डिग्री तीन पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री उनतालीस पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है। तो स्थिति और विस्तार आप लोग याद रखना है। तेईस बावन से आप लेंगे तीस अट्ठाईस और सतहत्तर सात सौ तिहत्तर से लेकर चौरासी उनतालीस तक, ठीक है। सीमावर्ती राज्यों की बात करें तो उत्तर उत्तर में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम में आप देखेंगे हरियाणा, दिल्ली व राजस्थान, दक्षिण में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पूर्व में झारखंड, बिहार व नेपाल, नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है इसकी। आकार की बात करें तो लंबवत है, पूर्व से पश्चिम की लंबाई देखें तो छह सौ पचास मीटर है, किलोमीटर। कितना? पूर्व से पश्चिम की लंबाई छह सौ पचास किलोमीटर, उत्तर से दक्षिण की चौड़ाई दो सौ चालीस किलोमीटर। आप देखिए क्षेत्रफल में बड़ा नहीं है, लेकिन जनसंख्या के बारे में के मामले में उत्तर प्रदेश बड़ा है। राजकीय चिन्ह मछली है, राजकीय पुष्प पलाश है, राजकीय वृक्ष अशोक है, राजकीय पक्षी सारस अथवा कोच है, राष्ट्रीय पशु बारहसिंगा है। क्या है? बारहसिंगा है। जनसंख्या की बात करें तो कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस है। पुरुष जनसंख्या देखें तो दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस है। महिला जनसंख्या देखें तो नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस है। लिंगानुपात देखें तो नौ सौ बारह है महिलाएं एक हजार पुरुषों पर। लिंगा लिंगानुपात का कहने का मतलब है कि आप देखिए एक हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं, नौ सौ बारह हैं। साक्षरता दर आप देखेंगे सड़सठ दशमलव सात परसेंट है। पुरुष साक्षरता में सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट है, महिला साक्षरता संतावन दशमलव दो परसेंट है। जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। अनुसूचित जाति कुल जनसंख्या आप देखेंगे तो चार करोड़ तेरह लाख तेरह लाख संतावन हजार छः सौ आठ है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति पुरुषों की संख्या देखें तो दो करोड़, एससी की बात हो रही है, दो करोड़ सोलह लाख छिहत्तर हजार नौ सौ पचहत्तर है। कितनी? नौ सौ पचहत्तर है। अनुसूचित जाति की महिलाओं की बात करें तो एक करोड़ छियानवे लाख अस्सी हजार छः सौ तैंतीस है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की जनसंख्या देखें तो सत्ताईस दशमलव सात परसेंट है। अनुसूचित जनजाति की बात करें तो ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर है। अनुसूचित जनजाति में अगर पुरुषों की जनसंख्या की बात करें तो पाँच लाख इक्यावन इक्यासी हजार तिरासी है। और अनुसूचित जाति में महिलाओं की बात करें तो पाँच लाख तिरपन हजार एक सौ नब्बे है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति जीरो दशमलव छः परसेंट है उत्तर प्रदेश की। तो अनुसूचित जनजाति यहाँ कम है, अनुसूचित जाति ज़्यादा है। प्राकृतिक प्रदेश की बात करें तो तराई प्रदेश हो गया, गंगा यमुना की मैदानी भाग हो गया, दक्षिण का पठारी प्रदेश हो गया। प्रमुख नदियां देखें तो गंगा यमुना राम गंगा काली शारदा घाघरा गंडक कोसी चंबल बेतवा सिंध कैन व सोन नदी देखने को मिलेगी। प्रमुख फसल देखें तो गेहूं, गन्ना, चावल, तंबाकू, कपास, पटसन, मक्का, बाजरा, जौ, सरसों है। गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम और जौ के उत्पादन में दूसरा स्थान है। गन्ना के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश का प्रथम स्थान है। सरसों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश को दूसरा स्थान मिला हुआ है। आम, संतरा, माल्टा, नींबू, अमरूद, लीची, सप्तालू यहाँ की प्रमुख प्रमुख फसल है। फसलों के फलों के उत्पादन में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश देश का प्रथम स्थान है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, फलों के मामले में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। उसके बाद आगे बात करते हैं क्या ये उद्योग धंधे की बात करें तो आप देखेंगे चीनी, सूती वस्त्र, जूट, कांच, चमड़ा, दिया सलाई, साइकिल, कागज, एल्यूमिनियम, सीमेंट, इंजीनियरिंग और सिगरेट आदि के उद्योग धंधे होते हैं। कुटीर उद्योग तो देखें तो सूती वस्त्र, रेशमी वस्त्र, कालीन, पीतल, कलाई के बर्तन, इत्र व तेल, ताले, चाकू, कैंची, प्रेस, विकासन और संगमरमर का काम होता है। कुटीर उद्योग आपको देखने को मिलेंगे। उत्तर प्रदेश में स्थित केंद्र सरकार के प्रमुख कारखाने देखेंगे, कारखाने का नाम हो गया, स्थान हो गया। Aluminium, Hindustan aluminium corporation Ranikot Sonbhadra में देखने को मिलेगा। Hindustan aero aeronautics limited Kanpur Lucknow में देखने को मिलेगा। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज ये आप नैनो इलाहाबाद रायबरेली में देखने को मिलेगा। त्रिवेणी स्ट्रक्चरल नैनी इलाहाबाद में देखने को मिलेगा। उर्वरक कारखाना गोरखपुर में देखने को मिलेगा और इलाहाबाद में। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये बनारसी में। सिंगरौली कोयला खान ये सिंगरौली सोनभद्र में। मॉडर्न बेकरीज कानपुर में। Bharat pump and compressor Naini Allahabad में। आयुध उपस्कर कारखाना हजरतपुर फिरोजाबाद में। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री ये झांसी में। Uptron capacitor system limited Lucknow में। Uptron digital system limited Lucknow में। सीमेंट कारखाना चुर्क ढल्ला मिर्जापुर में। भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड या गाजियाबाद में। मथुरा तेल शोधक कारखाना ये मथुरा में देखने को मिलेगा।
ठीक है। और आप देखेंगे कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर में, भारतीय चमड़ा रंगाई व जूता संस्थान ये कानपुर में, स्कूटर इंडिया लिमिटेड लखनऊ में, उत्तर प्रदेश स्थित राष्ट्रीय शोध संस्थान ये राष्ट्रीय शोध संस्थान हो गया, ये स्थान हो गया। Central institute of medicine and aromatic plants ये लखनऊ में, सेंट्रल ड्रग्स रिसर्च इंस्टीट्यूट ये लखनऊ में आपको देखने को मिलेगी। और औद्योगिक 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 तकनीक शोध संस्थान लखनऊ में, नेशनल बोटनी रिसर्च इंस्टीट्यूट लखनऊ में, राज्य के प्रमुख विश्वविद्यालय हो गए। और ये विश्वविद्यालय का नाम हो गया, स्थापना हो गया और ये स्थापना वर्ष हो गया जिस साल इसकी स्थापना हुई थी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद में अठारह सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बनारस में है, उन्नीस सौ सोलह में इसकी स्थापना हुई थी। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ में उन्नीस सौ बीस में इसकी स्थापना हुई थी। लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ में उन्नीस सौ इक्कीस में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा में है उन्नीस सौ सत्ताईस में। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय ये गोरखपुर में उन्नीस सौ सत्तावन में। छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर में उन्नीस सौ पैंसठ में। और चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ में उन्नीस सौ पैंसठ में। चंद्रशेखर आजाद आज़ाद कृषि तथा प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर में उन्नीस सौ चौहत्तर में। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी में उन्नीस सौ चौहत्तर में। आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं तथा प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ये फैजाबाद में उन्नीस सौ चौहत्तर में। महात्मा ज्योति फूले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली में उन्नीस सौ पचहत्तर में। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद में उन्नीस सौ पचहत्तर में। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी झांसी में उन्नीस सौ पचहत्तर में। दयाल बाग एजुकेशन शिक्षण संस्थान डीम्ड विश्वविद्यालय आगरा में उन्नीस सौ इक्यासी में। संपूर्णानंद संस्कृत विद्यालय वाराणसी में उन्नीस सौ अंठावन में। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठावन में वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर में उन्नीस सौ सत्तासी में, कब? सत्तासी में। केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान सारनाथ में, ये आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में उन्नीस सौ छियानवे में। भारतीय पशु चिकित्सा शोध संस्थान इज्जत नगर, ये आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे में। राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय इलाहाबाद में उन्नीस सौ अंठानवे में। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ में सन दो हज़ार में। Indian institute of information technology Allahabad में सन दो हज़ार में। उत्तर प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय लखनऊ में सन दो हज़ार एक में। भारत खंडे संगीत संस्थान लखनऊ में दो हज़ार एक में। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ में दो हज़ार पाँच में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय लखनऊ दो हज़ार दस में। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे ये आपके वन्यजीव विहार हो गए। हस्ता हस्तिनापुर वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी। क्षेत्रफल है इसका दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। गाजियाबाद, मेरठ, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद में देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार ये आप देखेंगे उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी, छह सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुए, इटावा आगरा में। कैमूर वन्यजीव विहार ये उन्नीस सौ बयासी में पाँच सौ एक वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सोनभद्र और मिर्जापुर में देखने को मिलेगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान 1977 में इसकी स्थापना हुई थी, 490 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। लखीमपुर खीरी में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वन्यजीव विहार, ये सन 2003 में इसकी स्थापना हुई थी, चार सौ सत्तावन क्षेत्रफल है इसका वर्ग किलोमीटर में। प्रतापगढ़ में है। सोहेलवा सोहेलवा वन्यजीव विहार 1988 में चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। गोंडा और बहराइच में देखने को मिलेगा। सुहागी परवा वरवा वन्यजीव विहार ये उन्नीस सौ सतासी में ये 428 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। महाराजगंज में। कतरनिया घाट वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छिहत्तर में ये 410 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बहराइच में। रानीपुर वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सतहत्तर में 230 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बांदा बिशनपुर वन्यजीव विहार ये उन्नीस सौ बयासी में आप देखेंगे 227 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। लखीमपुर खीरी में। तो ये हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, राष्ट्रीय चंबल वन विहार वन्यजीव विहार, कैमूर वन्यजीव विहार, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वन्यजीव विहार, सोहेलवा वन्यजीव विहार, सुहागी बरवा वन्यजीव विहार, कतरनिया घाट वन्यजीव विहार, रानीपुर वन्यजीव विहार, किशनपुर वन्यजीव विहार, ये सभी आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? उत्तर प्रदेश में ही। और नगर उनके उपनाम, जैसे आगरा को ताजा ताज नगरी के नाम से जानते हैं, अयोध्या को राम जन्म भूमि स्थल के नाम से, अलीगढ़ को ताला नगरी के नाम से, इलाहाबाद को संगम नगरी के नाम से, मथुरा को कृष्ण नगरी के नाम से, कन्नौज को खुशबुओं के बुओं का शहर से, लखनऊ को नवाबों का शहर और फिरोजाबाद को सुहाग नगरी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और प्रदेश के आठ जिले के परिवर्तित नाम महामायानगर को पुनः हाथरस कर दिया गया, रामाबाई नगर को पुनः कानपुर देहात कर दिया गया, छत्रपति साहूजी नगर को पुनः अमेठी कर दिया गया, काशी रामनगर को पुनः कासगंज कर दिया गया, प्रबुद्ध नगर को शामली कर दिया गया, पंचशील नगर को पुनः हापुड़ कर दिया गया, ज्योतिबा फुले नगर को पुनः अमरोहा कर दिया गया, भीम नगर को पुनः संभलगढ़ कर दिया गया। अब नाम बदलते रहते हैं, इसमें मुझे नहीं लगता है कि कोई आप लोगों को प्रॉब्लम होना चाहिए। मुगल जन पुराना नाम हो गया, नया नाम। मुगल सराय जनसंख्या Railway का नाम दीनदयाल उपाध्याय Railway जंक्शन कर दिया गया, इलाहाबाद का प्रयागराज, फैजाबाद का अयोध्या कर दिया गया। समझ रहे हैं? तो ये भी बदलते रहते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एक खन प्रमुख खनिज बॉक्साइड, रॉक फॉस्फेट ये बांदा में देखने को मिलेंगे। पायराइट्स, एस्बेस्टस ये मिर्जापुर में, यूरेनियम तांबा ललितपुर में देखने को मिलेंगे। कहाँ? ललितपुर में। हीरा बांदा मिर्जापुर में, कोयला सिंगरौली सोनभद्र, संगमरमर मिर्जापुर सोनभद्र, डोलोमाइट मिर्जापुर सोनभद्र बांदा, जिप्सम हमीरपुर और झांसी, बेराइट्स एवं एडालू साइट में मिर्जापुर सोनभद्र देखने को मिलेगा। कुछ आपकी बहुउद्देशीय योजनाएं हैं। रिहंद बांध परियोजना रिहंद नदी पर है, माता टीला परियोजना बेतवा नदी पर है, रामगंगा परियोजना, मध्य गंगा परियोजना, शारदा परियोजना, घाघरा नदी परियोजना, गोविंद बल्लभ सागर परियोजना, उबेरा जल विद्युत केंद्र, गंडक परियोजना, ये सभी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेंगी। नदी के किनारे बसे नगर हो गए, ये यमुना नदी, आगरा यमुना के, लखनऊ गोमती, बटेश्वर यमुना, इलाहाबाद गंगा यमुना सरस्वती के संगम पर, कानपुर गंगा, वृंदावन यमुना, गोरखपुर राप्ती और मथुरा यमुना, राजघाट गंगा, जौनपुर गोमती, वाराणसी गंगा, हमीरपुर यमुना, कौशाम्बी यमुना, सुल्तानपुर गोमती, गाजीपुर गंगा, क्योंकि इस तरह से के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कई बार आपसे। ये कुछ और तथ्य हैं। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री श्री गोविंद बल्लभ पंत थे और प्रथम राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन थे। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के प्रथम सभापति चंद्रभान थे। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। उत्तर प्रदेश की एकमात्र आणविक परियोजना नरोहा बुलंद ये बुलंद शहर में देखने को मिलेगा। प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक नगर एक कानपुर है। सबसे बड़ा दरवाजा बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में आपको देखने को मिल जाएगा। और महात्मा बौद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ बनारस से, से 10 किलोमीटर दूर दिया था। स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम अठारह सौ सत्तावन में मेरठ से शुरू हुआ था। काशी विद्यापीठ में पठन पाठन 1921 में महात्मा गांधी ने प्रारंभ किया था। अयोध्या का प्राचीन नाम आयाज आयाजसा है और प्राचीन काल में कन्नौज कान कुज कुब्ज के नाम से जाना जाता था, प्रसिद्ध था। उत्तर प्रदेश का इतिहास देख लीजिए। प्राचीन काल में गंगा के मैदान में स्थित उत्तर प्रदेश एक क्षेत्र मध्य प्रदेश कहलाता, मध्य देश कहलाता था और मध्य देश उत्तर प्रदेश, वर्तमान उत्तर प्रदेश में कुरु, पंचाल, काशी, कौशल, सूरसेन, चैदी, वत्स, मल्ल महाजनपद स्थापित थे इसमें। तो ये भी याद रखिएगा। और जब आप लोग, मुझे लगता है कि पूरा इतिहास पढ़ते हैं ना भारत का, तो उसमें आप लोग काफी हद तक उत्तर प्रदेश को कवर करते हैं, लेकिन ये उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में खासकर है। मिर्जापुर, बुंदेलखंड और प्रतापगढ़ के सराय नहर क्षेत्र में खुदाई के परिणाम स्वरूप प्राप्त प्राचीन और नवीनतम पाषाण औजार, हथियार तथा मेरठ आलमगढ़ में जो हड़प्पाकालीन वस्तुएं मिली हैं उनसे यह ज्ञात होता है कि यहाँ का इतिहास बहुत प्राचीन रहा है। और मध्य पाषाणकालीन मानव के अस्थि पंजर के कुछ अवशेष प्रतापगढ़ के सराय नाहर, राय और महादहा नामक स्थान से प्राप्त हुए। मध्य पाषाण युग के विशिष्ट और औजार सूक्ष्म पाषाण पत्थर के परिष्कृत औजार भी दक्षिण दक्षिणी उत्तर प्रदेश में पाए गए हैं। इलाहाबाद जिले के, के नव पाषाण स्थलों की यह विशेषता है कि यहाँ ईसा पूर्व भी पूर्व छठी शताब्दी में भी चावल का उत्पादन होता था और तत्कालीन बर्तनों में पॉलिश बाला, मेदभांड, धूसर मेदभांड, मंदबर्ड आदि भी अतरंजी खेड़ा, राजघाट, कौशाम्बी और सौख सौंख में मिले हैं। सौंख में नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल संत कबीर जिले में लघु लघुरादेव है। और जब बाहर से आए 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 आर्य आए, उन्होंने सबसे पहले भारत में सप्त सिंधु या सात नदी नदियों द्वारा सिंचित प्रदेश में बस्तियां बसाई थी अपनी। प्रारंभ में आप देखेंगे कुछ प्रमुख घरानों के नाम इस तरह से हैं: पुरु, तुर्वस, यदु, अनु, दुध्या और ये पांच घराने पंचजन कहलाते हैं। आप लोगों को देखिए इतिहास को बड़े बेसिक से पढ़ना है तो आप लोग NCERT पढ़िएगा, ठीक है। धीरे धीरे आए आए आर्य पूर्व की ओर अग्रसर होने लगे। कौशल विद्रोह पर ब्राह्मणों क्षत्रियों द्वारा अधिकार कर लिया गया। इसका वर्णन शतपथ ब्राह्मण में आपको ब्राह्मण में देखने को मिलेगा।
और धीरे धीरे सप्त सिंधु का महत्व कम होता गया और आर्यों की को सरस्वती और गंगा की उपजाऊ भूमि में ने आकर्षित किया। यही उनकी संस्कृति, साहित्य, आध्यात्मिक और राजनीति का केंद्र बन गया। यहाँ कुरु, पंचाल, काशी और कौशल अवध राज्य थे। वैदिक काल में इसे ब्रह्मर्षि देश के नाम से पहचाना जाता था। सभी राज्य परस्पर युद्धरत थे। कौशल ने काशी और अवंती ने वत्स पर अधिकार कर लिया था और बाद में कौशल बस्ती को अवंती को कौशल अवंती को भी मगध द्वारा अपने राज्य में मिला लिया गया और जिसके कारण मगध राज्य सर्वशक्तिशाली हो गया और मगध में क्रमशः हर्यंक, शिशुनाग और नंदवंश का राज्य भी रहा है। और आप देखेंगे ईस्वी पूर्व ईस्वी पूर्व छठी शताब्दी में उत्तर प्रदेश दो नए धर्मों, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के संपर्क में आए। इसके बाद काल में गौतम बुद्ध, महावीर, मक्खली पुत्र गोसाल और अन्य महान विचारकों ने उत्तर प्रदेश में क्रांति कर दी। और जैन धर्म के प्राचीनतम सिद्धांतों के उपदेष्टा तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ वाराणसी के थे। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर महावीर स्वामी का जन्म भी पसाड़ वैशाली में हुआ था, किंतु उनके अनुयायियों की संख्या उत्तर प्रदेश में काफी है थी। उत्तर प्रदेश में के मथुरा में कंकाली टीके टीले के भग्नावशेषों में किसी समय पर निर्मित एक भव्य जैन स्तूप का पता चलता है और मध्य युग के प्रारंभ में निर्मित अनेक जैन धर्म स्थलियां आज भी देवगढ़, चंदेरी और अन्य स्थलों पर आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिल जाएंगी। और आप देखें गौतम बुद्ध में बौद्ध ने बौद्ध गया में ज्ञान प्राप्त करने के बाद सारनाथ में अपना प्रथम उपदेश दिया था, जिससे जिसे गौतम बौद्ध ग्रंथ में धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। और छठी शताब्दी में आप देखेंगे सोलह महाजनपदों में गहरी प्रतिस्पर्धा चल रही थी। तत्कालीन राज्य और उनकी राजधानियों के नाम इस तरह से है। ये आप देखेंगे महाजनपद हो गए और उनकी राजधानी होंगे। कुरु ये मेरठ, दिल्ली और थानेश्वर का क्षेत्र आता था। इंद्रप्रस्थ दिल्ली के पास इसकी राजधानी थी। पंचाल, बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद का क्षेत्र आता। अहिच्छत्र बरेली के पास इसकी राजधानी थी। सूरसेन मथुरा के आसपास का क्षेत्र, मथुरा इसकी क्या थी राजधानी। वत्स ये आप देखेंगे इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र, कौशाम्बी इलाहाबाद के पास इसकी राजधानी थी। कौशल ये अवध इसके क्षेत्र आता था। साकेत अयोध्या और श्रावस्ती गोंडा इसकी राजधानी हुआ करती। मल्ल जिला देवरिया इसमें आता था। कोसीनगर कसिया और पावा पडरौना संभवतः इसके इसकी राजधानी थी। काशी बनारसी, बनारस इसका बनारसी का क्षेत्र आता था, बनारस इसकी राजधानी थी। अंग भागलपुर ये आप देखेंगे चंपा इसकी राजधानी थी। और मगध दक्षिण बिहार, गृह ब्रज राजगृह बिहार शरीफ के पास राजगीर में इसकी राजधानी थी। ब्रजी जिला दरभंगा और मुजफ्फरनगर, मिथिला जनकपुर नेपाल सीमा पर और वैशाली जिला मुजफ्फरनगर इसकी राजधानी थी। चैदी बुंदेलखंड, सुक्तिमती इसकी राजधानी थी संभवतः बांदा के पास। मत्स्य जयपुर, विराट इसकी राजधानी थी जयपुर के पास। और अब देखेंगे अवंती मालवा, उज्जैनी उज्जैनी उज्जैन इसकी राजधानी थी। अस्मक गोदावरी घाटी ये आप देखिए पांड इसकी राजधानी थी।
गंधार पश्चिमी क्षेत्र जो पाकिस्तान में है, तक्षशिला रावलपिंडी के पास इसकी राजधानी थी। कंबोज राजापुर स्थान इसका अज्ञात है। तो इस तरह से सोलह आपके महाजनपद थे, उनकी राजधानियां हो गई। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल में लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। बौद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए और महात्मा बुद्ध अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में कुशीनगर पहुंचे, जहां चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की आयु में इनकी डेथ हो गई थी, जिसे बौद्ध ग्रंथ में महापरिनिर्वाण की संज्ञा दी गई। अठारह सौ चालीस से अठारह अठारह सौ चालीस से अठारह सौ तिरपन के मध्य झांसी, जालौन, हमीरपुर, डलहौजी की हड़प नीति के अनुसार अंग्रेजी राज्य में मिला लिए गए थे। माफ करिएगा, ये आप देखेंगे यहाँ से ऊपर से और आप देखेंगे मिला लिए गए थे। और सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत मेरठ से हुई थी। अठारह सौ सत्तावन में इस विद्रोह से ही अलीगढ़, बरेली, लखनऊ और कानपुर, इलाहाबाद और को स्वतंत्र को स्वतंत्र कराने के बाद विद्रोही सैनिक सैनिक व जमींदारों ने वहां अपनी सरकार स्थापित कर ली थी। अठारह सौ सत्तावन इस महान विप्लव में बरेली का प्रशासन खान बहादुर खान नामक रोहिल्ला सेनाधिकारी ने ग्रहण किया था। अठारह सौ सत्तावन की इस महान विप्लव में कानपुर में प्रशासन पर नाना साहब का अधिकार था और इलाहाबाद पर एक अध्यापक मौलवी लियाकत अली का अधिकार था। तो इनसे भी क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है। लखनऊ में आप देखेंगे विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल कर रही थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तात्या टोपे विद्रोहियों के पर, विद्रोहियों के प्रमुख योद्धा थे। झांसी में विद्रोह के नेतृत्वकर्ता महारानी लक्ष्मीबाई थी। इस विद्रोह के दमन में जनरल ह्यूरोज को सक्रिय किया गया था। और एक नवंबर उन्नीस सौ अंठावन को एक शाही घोषणा पत्र सत्ता ईस्ट इंडिया कंपनी से हटकर महारानी एली महारानी विक्टोरिया के हाथों में आ गई थी। अठारह सौ अंठावन में दिल्ली डिवीजन को उत्तर पश्चिमी प्रदेश से अलग करके प्रदेश की राजधानी आगरा से इलाहाबाद स्थानांतरित कर दी गई थी। अठारह सौ बहत्तर में उत्तर प्रदेश उत्तर पश्चिमी प्रदेश के लेफ्टिनेंट गवर्नर पद और अवध के चीफ गवर्नर का पद एक कर दिया गया था। इस क्षेत्र को उत्तर पश्चिमी प्रदेश आगरा और अवध प्रांत कहा गया। उन्नीस सौ दो में इसे आगरा और अवध प्रांत संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाने लगा। उन्नीस सौ तेईस में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने इलाहाबाद में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी, तो ये भी याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में नौ सन उन्नीस सौ सैंतालीस तक नौ अधिवेशन हुए थे और पाँच फरवरी उन्नीस सौ बानवे को गोरखपुर स्थित चोरी उन्नीस सौ बाईस हो गया, ठीक है, चोरी चोरा नामक स्थान पर भीड़ ने, गलती हो जाती है कभी कई बार फ्रेंड में, तो याद रखा करिए, चोरी चोरा नामक स्थान पर भीड़ पुलिस स्टेशन को घेर लिया था और जिसमें बीस पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी और उपयुक्त घटना से आहत होकर बारह फरवरी दो उन्नीस सौ बाईस को के समय से पूर्व ही गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा कर दी थी। उसके बाद आप देखिए गांधी जी का विरोध भी किया गया था। संयुक्त प्रांत में लखनऊ के समीपवर्ती क्षेत्र में सन उन्नीस सौ बीस बाईस के मध्य किसानों के बीच चले एक आंदोलन का नेतृत्व मदारी पासी नामक किसान ने किया था। उन्नीस सौ सैंतीस में इसका नाम संयुक्त प्रांत कर दिया गया था। इसका वर्तमान नाम उत्तर प्रदेश बारह जनवरी उन्नीस सौ पचास से शुरू हुआ था।
और राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश के अनुसार अनुसार संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया था। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य का वर्तमान स्वरूप अस्तित्व में आया। उत्तर प्रदेश का विभाजन करके 9 नवंबर सन 2000 को उत्तराखंड के नाम से एक नया राज्य का निर्माण किया गया था। अगर आप देखना चाहें तो उत्तराखंड देख लीजिए, देहरादून इसकी राजधानी है, तो ये भी याद रखिएगा। और जब उत्तराखंड इसका हिस्सा हुआ करता था उत्तर प्रदेश का, तो इसकी सीमा आप देखेंगे कहाँ से, चाइना से भी लगती थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब उन्हें देख लीजिए जो प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में प्रमुख कांग्रेस के अधिवेशन हुए। और आज जो आप लोग कांग्रेस देख रहे हैं ना, जो बुरी हालत में पहुंच चुकी है, इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। तो आप देखेंगे कि अठारह सौ अठासी में इलाहाबाद में इसके पहला एक तरह से उत्तर प्रदेश में क्या हुआ था, कांग्रेस का अधिवेशन, और इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल। फिर आप देखेंगे अठारह सौ बानवे में भी इलाहाबाद में हुआ, डब्ल्यू सी बनर्जी इसके क्या थे, अध्यक्ष। उन्नीस सौ दस में इलाहाबाद में हुआ, सर विलियम विडरमन इसके अध्यक्ष थे। अठारह सौ निन्यानवे में भी हुआ, लखनऊ में हुआ था, रोमेश चंद्र दत्त इसके अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ सोलह में लखनऊ में हुआ था, अम्बिका चरण मजूमदार इसके अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ छत्तीस में आप देखेंगे लखनऊ में हुआ था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता की थी। उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर में हुआ था, श्रीमती सरोजिनी नायडू ने इसमें अध्यक्षता की थी। उन्नीस सौ पाँच में ये बनारस में हुआ था, गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी अध्यक्षता की थी। उन्नीस सौ छियालीस में मेरठ में हुआ था, आचार्य जे बी कृपलानी साहब ने इसकी अध्यक्षता की थी। तो इन नौ को याद रखिएगा जरूर, ठीक है। दिल्ली और उत्तर प्रदेश पर प्रमुख जो राजवंश रहे हैं जिन्होंने शासन किया है, गुलाम वंश, इसका संस्थापक आप सभी जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसका समय बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक रहा है। किसका? गुलाम वंश की बात हो रही है, कुतुबुद्दीन ऐबक का नहीं रहा है इतना लंबा समय। खिलजी वंश, फिरोज शाह खिलजी इसका संस्थापक था और तेरह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस तक इसका समय रहा इस वंश का। तुगलक वंश, गयासुद्दीन तुगलक इसका संस्थापक था, तेरह सौ बीस से लेकर चौदह सौ चौदह, चौदह सौ तेरह तक इसकी, इसका समय रहा। सैयद वंश, खिज्र खां इसका संस्थापक था और आप देखेंगे चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक रहा। लोधी वंश, बहलोल लोधी ने इसकी स्थापना की थी और चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक रहा। मुगल वंश, बाबर ने इसकी स्थापना की थी, पंद्रह सौ छब्बीस से सत्रह सौ सात तक रहा। तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा, गुलाम वंश का संस्थापक या संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, खिलजी का फिरोज शाह खिलजी, और तुगलक वंश का गयासुद्दीन तुगलक, सैयद वंश का खिज्र खां, लोधी वंश का बहलोल लोधी, मुगल का बाबर, ठीक है। प्रमुख ऐतिहासिक युद्ध देख लीजिए, मेनांडर युद्ध ये एक सौ बयासी ईसा पूर्व में हुआ। मेनांडर ने उत्तर प्रदेश की विजय के दौरान मथुरा पर अधिकार कर लिया था। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ। मोहम्मद गौरी और कन्नौज के शासक जयचंद के मध्य हुआ था, इसमें जयचंद की मृत्यु हो गई थी। कलिंजर का युद्ध बारह सौ आप देखेंगे दो से बारह सौ तीन में हुआ। चंदेल शासक परमेदेव व कुतुबुद्दीन ऐबक के मध्य हुआ, इसमें परमीदेव की मृत्यु हो गई थी।
जौनपुर का युद्ध चौदह सौ अठहत्तर में हुआ, बहलोल लोदी ने जौनपुर पर अधिकार कर लिया था। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था, बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ था, जिसमें राणा सागर की हार हुई थी। कलिंजर का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ पैंतालीस में हुआ, शेरशाह सूरी की विजय और मृत्यु हो गई थी इसमें, ठीक है। और आगरा का द्वितीय युद्ध ये पंद्रह सौ चौवन से छप्पन के बीच हुआ। इस लंबे युद्ध में सिंहासन हुमायूं के अधिकार में आया था। बनारस का युद्ध ये आप देखेंगे कि सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ अस्सी की बात है, और राजा चेतन सिंह और गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स के मध्य राजा चेत सिंह की पराजय हुई थी। मथुरा का युद्ध अठारह सौ चार में मराठों और अंग्रेजों के मध्य हुआ था, जिसमें जनरल लेक पराजित हुआ था। मथुरा और आसपास के क्षेत्र मराठों का अधिकार हो गया था। चिनाहट का युद्ध अठारह सौ सत्तावन में अवध की बेगम हजरत महल और अंग्रेजों के मध्य, जिसमें अंग्रेजों की को विजय मिली थी और 6 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अवध पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। ये युद्ध जो होते हैं ना, कब हुए, किन किन के बीच हुए, इसका परिणाम क्या रहा, ये सब आप लोगों को याद रखना होगा, ठीक है। फिर उत्तर प्रदेश स्थित महत्वपूर्ण मध्यकालीन इमारतें देख लीजिए। इमारत का नाम हो गया, निर्माता हो गया, स्थान जहाँ है। जामा मस्जिद बाबर ने इसकी बनवाई थी, संभल में आपको देखने को मिलेगा। मरिया मरियम उज जमानी का मकबरा जहांगीर ने निर्माण करवाया था, सिकंदरा आगरा में देखने को मिलेगा। अकबर का मकबरा जहांगीर ने सिकंदरा आगरा में देखने को मिलेगा। इतमद्दौला का मकबरा ये नूरजहां ने बनवाया था, आगरा में देखने को मिलेगा। दीवाने आम दीवाने खास ये शाहजहां ने आगरा दिल्ली में। जहांगीरी महल अकबर ने आगरा में। आगरा का किला अकबर ने आगरा में। ताजमहल शाहजहां ने आगरा में। जामा मस्जिद शाहजहां ने आगरा दिल्ली दोनों जगह है। लाल दरवाजा लाल दरवाजा मस्जिद ये मोहम्मद शाह जौनपुर में। जामा मस्जिद हुसैन शाह सरकी ने जौनपुर में। अटाला मस्जिद इब्राहिम सर शाह सरकी ने जौनपुर में। झंझरी मस्जिद इब्रा इंझरी मस्जिद इब्राहिम शाह सरकी ने जौनपुर में। जामा मस्जिद अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। कहाँ? फतेहपुर सीकरी में, ठीक है। इस्लाम खां का मकबरा अकबर ने, ये आप देखेंगे फतेहपुर सीकरी में। बुलंद दरवाजा अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। खास महल अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। बीरबल महल अकबर ने फतेहपुर सीकरी में। जोधाबाई महल अकबर ने फतेहपुर में। इन सभी को याद रखिएगा। अब चलिए उत्तर प्रदेश का भौतिक स्वरूप देख लेते हैं। भौगोलिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश तिहत्तर डिग्री तीन मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर चौरासी डिग्री उनतालीस पूर्वी देशांतर तक और तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश तक के मध्य आपको देखने को मिलेगा उत्तर उत्तर प्रदेश की स्थिति। तो ऐसे आप लोग किसी भी तरह से याद रख सकते हैं। पूर्वी देशांतर आपको याद रखना है सात सौ तिहत्तर से चौरासी उनतालीस तक, और अगर उत्तरी अक्षांश में देखें तो तेईस बावन से तीस अट्ठाईस तक। उत्तर प्रदेश का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार आप सभी को मालूम है कि 650 किलोमीटर है, और उत्तर से दक्षिण में आप देखेंगे 240 किलोमीटर है।
उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल आप देखेंगे दो सौ कितना दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के बाद। पहले आपको मालूम होगा कि मध्य प्रदेश पहले नंबर पर हुआ करता था, लेकिन छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद दूसरे नंबर पर पहुंच चुका है। राजस्थान पहले नंबर पर है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। आप सभी जानते हैं कि सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश की है। विश्व के पांच देश ऐसे हैं जिनकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश से कम है। आप समझ रहे हैं, कई देश ऐसे देखने को मिल जाएंगे, छोटे छोटे देश देखने को मिल जाएंगे। लगभग आप देखिए पाकिस्तान की और चाइना, पाकिस्तान की उत्तर प्रदेश की संख्या, जनसंख्या बराबर देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश भूगर्भिक दृष्टि से भारत के प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का भाग है। विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित होने के कारण इन चट्टानों को विंध्य क्रम की चट्टानें कहा जाता है। आगे काल में निर्मित नीस शैलों को बुंदेलखंड में बुंदेलखंड नीस के नाम से भी जानते हैं। प्राचीन कौम मिट्टी के निक्षेपों को वागर और नवीन निक्षेपों को खादर के नाम से आप लोग जानते हैं। बागर क्षेत्र पुरानी मिट्टी का उस क्षेत्र को कहते हैं जहां नदियां पानी नहीं पहुंच पाती हैं, यह मिट्टी उर्वरक नहीं है। और खादर क्षेत्र वे होते हैं जो निचले क्षेत्र हैं जहां नदियां का पानी प्रतिवर्ष पहुंचकर नई मिट्टी की परत जमा कर देता है। ये खादर क्षेत्र बहुत ही उपजाऊ होते हैं। और आपने देखा होगा जब नदियां कम पानी हो जाता है, वो खाली हो जाती है, तो वहाँ खेती भी की जाती है। दक्षिण की पठारी भाग को बुंदेलखंड का पठार भी कहते हैं। यह क्षेत्र दक्कन के पठार का ही प्रसरण है। इसका निर्माण अत्यंत प्राचीन काल में प्रवाह प्रवाहमान समुद्री निक्षेप से हुआ है। इस पठार की सामान्यतः ऊंचाई 300 मीटर के आसपास है। उत्तर प्रदेश में दक्षिणी पठार का कुल क्षेत्रफल आप देखेंगे पैंतालीस हजार दो सौ किलोमीटर है। कैसूर श्रृंखला बुंदेलखंड से लगी हुई है। इसकी रचना विंध्यन शैली से हुई है। बुंदेलखंड में आप देखेंगे लाल मिट्टी का विस्तार देखने को मिलेगा आपको। और बुंदेलखंड में पिलास नामक घास बहुतायत पाई जाती है। और आप देखिए किसानों की, बुंदेलखंड के किसानों की स्थिति कोई अच्छी नहीं है। वर्षा की मध्य मात्रा होने के कारण इस पठारी क्षेत्र में वृक्ष वनस्पतियां छोटी होती हैं। और उत्तर प्रदेश की अगर जलवायु की बात करें तो उत्तर प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय है, मानसून है। तराई क्षेत्र में यह गर्मी में नमी लिए रहती है और दक्षिण पठारी क्षेत्र में गर्मी में नमी मात्र नामात्र की ही भी रहती है और गर्मी पड़ती है। उत्तर प्रदेश की जलवायु पर स्थल खंड विशालता, धरातलीय विषमता, समुद्र से दूरी, समुद्र तल से ऊंचाई का प्रभाव पड़ने के कारण यहाँ की जलवायु अं-, में अंतर पाया जाता है। इस सभी विशेषताओं के आधार पर प्रदेश में तीन ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु होती हैं। और ग्रीष्म ऋतु में प्रदेश में अधिकतम औसतन तापमान 36 डिग्री सेंटीग्रेड से आप देखेंगे उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, जबकि न्यूनतम तापमान 21 से आप देखेंगे 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। कई स्थानों पर अधिकतम तापमान आप देखेंगे 46 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। बुंदेलखंड क्षेत्र कर्क रेखा के अति निकट होने के कारण यहाँ प्रदेश में सर्वाधिक औसत तापमान पाया जाता है। और मई जून में तीव्र गति से चलने वाली पश्चिमी हवाओं को लू कहते हैं। आप लोग कहते रहते हैं बुंदेलखंड के क्षेत्र में खासकर लू चल रही बहुत। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा जुलाई अगस्त महीने में होती है। प्रदेश में वर्षा बंगाल की खाड़ी के मानसून से होती है। मध्य में अरब सागर से उठे मानसून से नामात की वर्षा होती है। जनवरी माह में पाला पड़ता है और कोहरा छाया रहता है। ये सब आप लोगों ने देखा होगा।
और फिर आप देखें जनवरी व फरवरी माह में भूमध्य सागर से उठने वाले चक्रवातों से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 10 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। कभी कभी वर्षा के साथ साथ ओले भी पड़ते हैं जो फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, किसानों को नुकसान पहुंचाते हैं। अब नदियां देख लीजिए, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां एक दृष्टि में, ये नदियों का नाम हो गया, उद्गम स्थल हो गया, मिलन हो गया, लंबाई हो गई इनकी। गंगा, ये आप सभी जानते हैं कि इनका कहाँ से निकलती है, गंगोत्री उत्तराखंड से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। उनतीस सौ उनतीस सौ चौरानवे टोटल इसकी लंबाई देखेंगे। यमुना यमुना यमुनोत्री, ये आप देखेंगे कि उत्तराखंड से निकलती है, गंगा में मिल जाती है, तेरह सौ पचासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। घाघरा माप मापचाचुंग नेपाल तिब्बत से निकलती है, गंगा में मिल जाती है, दस सौ अस्सी किलोमीटर इसकी लंबाई। चंबल जाना पहाड़ी मध्य प्रदेश से निकलती है, यमुना में मिल जाती है और नौ सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई। सोन अमरकंटक मध्य प्रदेश से निकलती है, गंगा में मिल जाती है और सात सौ अस्सी किलोमीटर इसकी लंबाई है। राप्ती लघु हिमालय नेपाल से निकलती है, घाघरा में मिल जाती है, छह सौ चालीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। रामगंगा लघु हिमालय नेपाल से निकलती है, गंगा में मिल जाती है। बेतवा विंध्य विंध्य पर्वत मध्य प्रदेश से निकलती है, यमुना में मिल जाती है, चार सौ अस्सी किलोमीटर इसकी लंबाई है। सिंध नैनबास टोंक राजस्थान से निकलती है, यमुना की में मिल जाती है, चार सौ सोलह किलोमीटर इसकी लंबाई है। कैन कैमूर की पहाड़ी यमुना में मिल जाती है और तीन सौ आठ वर्ग आठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। टोंस कैमूर की पहाड़ी से निकलती है, गंगा में मिलती है, दो सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। शारदा मिलान हिमनद घाघरा में मिलती है, एक सौ साठ किलोमीटर है। कुमायूं उत्तराखंड में से निकलती है शारदा, ठीक है। ये नदियाँ देख लीजिए, इनकी सहायक नदियाँ और कहाँ से निकलती हैं। प्रमुख झील देख लीजिए, उत्तर प्रदेश झीलों का अभाव है, यहाँ स्थित झीलों का वितरण निम्न है। ये झील हो गई, स्थान हो गया। कीठम झील आगरा में, टंडा टंडावरी जी ताल मिर्जापुर में, करेला मोहना ये लखनऊ में, मुगेताल विसया ये रायबरेली में, बैतीनया ये प्रतापगढ़ में, राजा का बांध या लोधी ताल व भोजपुर ये सुल्तानपुर में, मोती और गौर ये रामपुर में, कुंदरा समुंदर ये उन्नाव में, बलहापारा ये कानपुर में, मुरार ये फतेहपुर में, औंधी ताल ये बनारसी में, वाराणसी में, ठीक है। अब प्रदेश की नदियों के किनारे स्थित प्रमुख नगर, गंगा नदी के किनारे देख लीजिए, मुक मड़ मुक्तेश्वर, सोरो, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, बनारसी, मिर्जापुर देखने को मिलेगा। गंगा यमुना संगम पर आप देखेंगे इलाहाबाद बसा हुआ है, जिसे आप लोग प्रयागराज के नाम से जानते हैं। यमुना की बात करें तो सहारनपुर, मथुरा, वृंदावन, आगरा, बटेश्वर, कौशाम्बी है, हमीरपुर, गौतम गोमती नदी लखनऊ, सरयू नदी अयोध्या, रामगंगा नदी बरेली, सरयू नदी आप सभी जानते होंगे अयोध्या। उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध देख लीजिए, ये बांध हो गया, नदी हो गया, जिला जहाँ है। माता टीला बेतवा नदी पर है झांसी में, गोविंद वल्लभ पंत सागर रिहंद, रिहंद में, सोनभद्र में, पर, पारीछा बेतवा पर झांसी जिले में, कालागढ़ रामगंगा नदी पर, गोविंद सागर सहजाद सहजाद नदी पर ललितपुर में, रोहिणी ये रोहिणी नदी पर ललितपुर में, सुकुमा डुकुमा ये बेतवा नदी पर झांसी में, चंद्रप्रभा चंद्रप्रभा नदी पर चंदौली में, मोसा मोसाखंद ये आप देखें कर्मनासा नदी पर चंदौली में, काठी रामगंगा बिजनौर में, रामगंगा रामगंगा नदी पर बिजनौर में, जिरगो ये आप देख जिरगो नदी पर मिर्जापुर में, जामनी जामनी नदी पर ललितपुर में, सहजा सह सजनाम सजनाम नदी पर ललितपुर में। तो इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कृषि कृषि उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है, रीढ़ की हड्डी कह लीजिए। प्रदेश के कर्मगारों में कुल कृषि कर्मगारों का प्रतिशत छियासठ परसेंट है। उत्तर प्रदेश को नौ कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। उत्तर प्रदेश का अफीम के उत्पादन में देश में महत्वपूर्ण स्थान है। अफीम आप सभी जानते हैं, कई लोग नशे के रूप में इसका उपयोग करते हैं। प्रदेश की कृषि नीति को व्यवहारिक रूप प्रदान करने के लिए प्रतियोगिता से खेतों तक कार्यक्रम को व्यवहार में लाया गया। प्रदेश में वर्ष भर में मुख्य रूप से तीन फसलें पैदा होती हैं। रबी की फसल ये अक्टूबर से अप्रैल तक, खरीफ की फसल जून से सितंबर तक और जायद की फसल अप्रैल से जून तक। गेहूं के उत्पादन में प्रदेश का प्रथम स्थान है। गोरखपुर जिले में प्रदेश का सर्वाधिक गेहूं पैदा होता है। जौ के उत्पादन में प्रदेश का दूसरा स्थान है। सरसों के उत्पादन में प्रदेश का दूसरे नंबर पर है। गन्ना के उत्पादन में पहले स्थान पर है। देश में उत्तर प्रदेश का दुग्ध उत्पादन में पहले स्थान पर है, क्योंकि पशु सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे। उत्तर प्रदेश के तीन कृषि निर्यात क्षेत्र लखनऊ आम, सहारनपुर आम, आगरा आलू के लिए। प्रतापगढ़ में सर्वाधिक आंवला उत्पादन होता है और शाहजहांपुर फर्रुखाबाद में सर्वाधिक उत्पादक अमरूद होते हैं, अमरूद के लिए प्रसिद्ध है। बाराबंकी में अफीम का उत्पादन होता है। कन्नौज में पुष्प इत्र बनाया जाता है, कन्नौज नगरी। गाजीपुर में राज्य की एकमात्र अफीम फैक्ट्री है। खाद्यान्न फसलें देख लीजिए, गेहूं, चना, चावल, जौ, मक्का, बाजरा। नकदी फसलें कपास, अलसी, मूंगफली, गन्ना, चाय, तिल, सरसों, तंबाकू आपको देखने को मिलेगा। आप देखिए प्रमुख फसलें और उत्पादक जिले। गेहूं की बात करें तो मेरठ, मुजफ्फरनगर, इटावा, बुलंदशहर, सहारनपुर, अलीगढ़, मुरादाबाद, एटा, मैनपुरी खास है। गन्ना के लिए गोरखपुर, देवरिया, मेरठ। चावल के लिए सहारनपुर, गोरखपुर, पीलीभीत, देवरिया, बहराइच, गोंडा, जयप्रकाश नारायण नगर, बस्ती, रायबरेली, लखनऊ, बलिया। तंबाकू के लिए मेरठ, इटावा, वाराणसी, फर्रुखाबाद, बुलंदशहर, मैनपुरी, इटावा। कपास के लिए कानपुर, बुलंदशहर, मथुरा व अलीगढ़। पटसन के लिए देवरिया व गोरखपुर। और आप देखें प्रमुख फसलें देख लीजिए, आम, अमरूद, संतरा, माल्टा, नींबू, लीची और सप्तालू। आम के लिए लखनऊ, बरेली, मेरठ, कानपुर, फर्रुखाबाद, सहारनपुर, हरदोई। संतरा के लिए सहारनपुर, माल्टा के लिए मेरठ, वाराणसी और सहारनपुर। नींबू के लिए सहारनपुर, मेरठ। अमरूद के लिए इलाहाबाद, फर्रुखाबाद, बरेली, फैजाबाद। लीची के लिए सहारनपुर, मेरठ। सप्तालू के लिए सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर व लखनऊ।
खनिज देख लीजिए, उत्तर प्रदेश खनिज संपदा की दृष्टि से अन्य राज्यों की तुलना में निर्धन है, गरीब है। यहाँ पर खनिज हिमालय के विभिन्न अंचलों और दक्षिण के पठारों में मिलता है। उत्तर प्रदेश में खनिज विकास की गति बढ़ाने तथा खनिज आधारित औद्योगिकरण के लिए नए खनिज भंडारों की खोज किए जाने के उद्देश्य से 1955 में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना की गई थी और 23 मार्च 1974 में उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश 2.6, 2.6% खनिज उत्पादन के साथ देश में 10वें नंबर पर है, यानी कि पिछड़ा हुआ है। उत्तर प्रदेश में पहली खनिज नीति आप देखेंगे आपकी 29 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे को घोषित की गई थी। इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। प्रदेश में 10 जिलों इलाहाबाद, झांसी, सहारनपुर, सोनभद्र, मिर्जापुर है आपका हमीरपुर, महोबा, जालौन, बांदा, ललितपुर खनिज बहुलता में मिलता है। यहाँ चूना पत्थर के भंडार उत्तर प्रदेश का देश का दूसरा स्थान है। उत्तर प्रदेश में कोयले की प्राप्ति सिंगरौली सोनभद्र जिले में पड़ती है। सिंगरौली आप देखेंगे मध्य प्रदेश में भी पड़ता है कुछ हिस्सा इसका। मिर्जापुर के वासी मकरी खोह क्षेत्र से नॉन प्लास्टिक फायर के लिए प्राप्त होता है। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले अगर खनिज देखें ना आप लोग तो चूना पत्थर मिर्जापुर जिले में विंध्याचल क्षेत्र में स्थित कजराहट तथा रोहितास स्थानों में उच्च कोटि का चूना पत्थर पाया जाता है। इसका उपयोग मिर्जापुर स्थित चौक और डल्डा सीमेंट फैक्ट्री, डल्ला सीमेंट फैक्ट्री में होता है। डोलोमाइट मिर्जापुर की कजराहट क्षेत्र में मिलता है। इसका उपयोग इस्पात उद्योग में निस्सरण और रिफ्रैक्टरीज के लिए होता है, जबकि बांदा में प्राप्त डोलोमाइट का प्रयोग पोर्टलैंड सीमेंट और प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए होता है। बॉक्साइट बांदा और बनारस जिले में मिलता है। बॉक्साइट से एल्यूमिनियम बनाया जाता है। इसका उपयोग मिर्जापुर में स्थित रेनकूट फैक्ट्री में होता है। सोना शारदा और रामनंग, रामगंगा नदियों की रेत में मिलता है। इसका उपयोग कांच उद्योग, आभूषण बनाने, औषधि बनाने आदि में मिलता है। तो आप देखें शारदा और रामगंगा नदी में सोना भी मिलता है। हीरा बांदा जिले में पाया जाता है। मिर्जापुर के जंगल क्षेत्र में से भी हीरा मिल रही है। कोयला उत्पादन सोनभद्र जिले में निचले गोंडवाना पत्थरों के बराबर स्थल से होता है इसका। और मिर्जापुर जिले के सिंगरौली क्षेत्र में कोल, कोल इंडिया लिमिटेड द्वारा खुदाई का कार्य किया जाता है। यहाँ के कोयले का उपयोग ओबरा ताप विद्युत गृह में होता है। तांबा तांबे का भंडार ललितपुर जिले के सोनराई क्षेत्र में है। यह धातु धातु मुख्यतः आग्नेय और पर्दा चट्टानों में नसों के रूप में प्राप्त होती है। यह विद्युत का उत्तम सुचालक है। Rocket rock phosphate rock phosphate के भंडार किभोई, दुर्माला, मसराना, मालदेवता और चमसारी में पाए जाते हैं। बांदा भी इसके भंडार मिले हैं। इसका उपयोग उर्वरक उद्योग व अम्लीय मृदा के उपयोग में होता है। संगमरमर संगमरमर मिर्जापुर उत्तर प्रदेश एक अग्रणी राज्य। भू भूग भूगर्भ वेताओं के अनुसार यहाँ बालू का 10 करोड़ टन में से भी अधिक भंडार उपस्थित है। इसका उत्पादन चकिया क्षेत्र, वाराणसी, मुरार मुडारी वाला वह झांसी, इलाहाबाद और बांदा जिलों में आप देखने को स्फूट कूट कर उद्योग के योग्य बनाया जाता है। कांच बनाने योग्य बालू बनारसी, आगरा और इलाहाबाद के निकट गंगा यमुना नदी से प्राप्त होता है। एस्बेस्टस एस्बेस्टस मिर्जापुर जिले से प्राप्त होता है। इसका उपयोग सीमेंट उद्योग व विद्युत उपकरण में किया जाता है। पायरोफ्लाइट, ये पायरोफ्लाइट आप देखें झांसी और हमीरपुर जिलों में पाया जाता है। इसका उपयोग ताप सह और सिरेमिक उद्योग और कीटनाशक बनाने के लिए होता है। पोटास लवण, पोटास लवण का उत्पादन कानपुर, गाजीपुर, इलाहाबाद और बनारसी जिलों में होता है। इमारती पत्थर मिर्जापुर, चूना, चुनार में चूने के पत्थर मिलता है। कंकड़ संपूर्ण मैदानी भाग में पाया जाता है। इसका उपयोग सड़क निर्माण और सीमेंट, सड़क निर्माण और सीमेंट उद्योग में होता है। पायराइट्स, पायराइट्स मिर्जापुर जिले में मिलता है। सेलखड़ी आप देखेंगे झांसी हमीरपुर जिले में आपको देखने को मिल जाएगा ये। अब आप देखें उत्तर प्रदेश में मिलने वाले प्रमुख खनिज चूना पत्थर मिर्जापुर सोनभद्र जिले में, डोलोमाइट मिर्जापुर सोनभद्र बांदा जिले में, एस्बेस्टस आप देखें मिर्जापुर जिले में, पायराइट्स मिर्जापुर जिले में, एंडा एंडालसाइट मिर्जापुर जिले में, बेराइट्स एडालूसाइट मिर्जापुर सोनभद्र जिले में, रॉक फॉस्फेट ये बांदा जिले में, चाइना क्ले सोनभद्र जिले में। ये आप समझ रहे हैं कि एक तरह से मिर्जापुर काफ़ी अच्छा स्थिति है। जिप्सम झांसी और हमीरपुर में, संगमरमर मिर्जापुर सोनभद्र जिले में, कोयला मिर्जापुर सोनभद्र जिले में, तांबा ललितपुर जिले में, हीरा बांदा और मिर्जापुर जिले में, सैलखड़ी हमीरपुर झांसी जिले में, यूरेनियम ललितपुर जिले में, कांच बालू बनारसी झांसी इलाहाबाद आगरा और बांदा जिले में। उद्योग धंधे देख लीजिए। नई अवस्था स्थापना औद्योगिक नीति 2012 को सितंबर 2012 में स्वीकृति मिली थी। सितंबर 2012 में स्वीकृति इस नीति में 11.2% वार्षिक की औद्योगिक विकास दर प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया था। प्रदेश में उद्योगों को बढ़ावा देने बाद निवेश आकर्षित करने के साथ ही इसमें पूर्वांचल, बुंदेलखंड, मध्यांचल को विशेष महत्व प्रदान किया गया। पूर्वांचल, बुंदेलखंड, मध्यांचल में इकाइयां स्थापित करने वाले उद्यमियों को स्टाम्प शुल्क 100% छूट दी जाएगी। उत्तर प्रदेश में 16 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हथकरघा वस्त्र उद्योग निदेशालय का गठन हुआ था। 16 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को सूती वस्त्र हथकरघा एवं मिलें की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का तीसरा स्थान है। कानपुर को उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का मानचेस्टर भी कहते हैं। किसे? कानपुर को। उत्तर प्रदेश राज्य वस्त्र निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में उत्तर प्रदेश सरकार की एक कंपनी के रूप में की गई थी। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। अंग्रेजों ने उन्नीस सौ तीन में प्रतापपुर देवरिया में भारत की पहली चीनी मिल स्थापित की थी। उन्नीस सौ पैंतीस में गन्ना विभाग का गठन हुआ था उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में ग्रा, खादी ग्राम बोर्ड का गठन उन्नीस सौ साठ में हुआ था। उत्तर प्रदेश का फिरोजा ना फिरोजाबाद नगर चूड़ियां बनाने हेतु विख्यात है। उत्तर प्रदेश में चमड़ा उद्योग का प्रमुख केंद्र कानपुर है। राज्य के प्रमुख निर्यातक जोन देख लीजिए, प्रमुख निर्यातक जोन हो गए, निर्यात होने वाले प्रमुख उत्पाद नोएडा रतन आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक्स, परिधान, कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, चमड़ा। और फिर आप देखेंगे कि आगरा संगमरमर सिल्क कारपेट हस्तशिल्प सामान, कलात्मक सामान बैग। मुरादाबाद से आर्ट मेटल वेयर, कलात्मक आभूषण, बोन ज्वेलरी। लखनऊ से फ्लो फ्लोरिकल्चर, आयुर्वेदिक हर्बल औषधि, कैमल बोन कार्विंग। कानपुर से चमड़ा उत्पाद, सॉफ्टवेयर, रसायन, हैंडलूम, परफ्यूम, फार्मास्यूटिकल, तेल मसाले। वाराणसी से रेशम, ऊनी हस्तशिल्प, लकड़ी के खिलौने। झांसी ललितपुर से पीतल के सामान। प्रमुख उद्योग देख लीजिए, चीनी सूती वस्त्र, ऊनी वस्त्र, रेशम, रेशमी वस्त्र, जूट, कांच, चमड़ा, दिया सलाई, साइकिल, कागज, सीमेंट, वनस्पति घी, इंजीनियरिंग, विद्युत उपकरण, एल्यूमिनियम, हथकरघा एवं कुटीर उद्योग हैं। चीनी उद्योग देवरिया, गोरखपुर, सहारनपुर, बरेली, मेरठ, शाहजहांपुर। सूती वस्त्र उद्योग हाथ हाथरस, लखनऊ, मोदीनगर, इटावा, अलीगढ़ व नैनी, इलाहाबाद। रेशम वस्त्र उद्योग के लिए वाराणसी, इटावा प्रसिद्ध है। ऊनी वस्त्र उद्योग के लिए कानपुर, मिर्जापुर, गोपीगंज, वाराणसी, शाहजहांपुर, इलाहाबाद, आगरा, खमरिया। और जूट उद्योग के लिए कानपुर, सह सहजनवा, गोरखपुर। कांच उद्योग के लिए कांच की चूड़ियां नैनी, इलाहाबाद और बहजोई, मुरादाबाद, सासनी, अलीगढ़, सिकोहाबाद, फिरोजाबाद, बाला बाली, बिजनौर, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, रामनगर, वाराणसी व हिर हिरनगांव, फिरोजाबाद। चूड़ियों के उत्पादन में फिरोजाबाद का देश में अग्रणी स्थान है। चमड़ा उद्योग कानपुर, आगरा, सहारनपुर। जूता निर्माण में आगरा का अग्रणी स्थान है। और दिया सलाई उद्योग बरेली, इलाहाबाद व लखनऊ। साइकिल उद्योग बना आगरा, वाराणसी, लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर। वनस्पति घी उद्योग कानपुर, मोदीनगर, गाजियाबाद, अलीगढ़। कागज उद्योग सहारनपुर, लखनऊ। एल्यूमिनियम रेनकोट मिर्जापुर, ठीक है। और सीमेंट उद्योग में चुर्क, डल्ला, कजराहट। इंजीनियरिंग उद्योग में कानपुर, गाजियाबाद, मेरठ, इलाहाबाद, आगरा, अलीगढ़, बरेली शामिल है। सिगरेट उद्योग में सहारान सहारनपुर सिगरेट, समझ रहे हैं। कुटीर उद्योग देख लीजिए, हथकरघा उद्योग सूती वस्त्र में देवबंद, सहारनपुर, सिकंदराबाद, बुलंदशहर, पिलखुआ, ये गाजियाबाद, टाड़ा टाड़ा, ये फैजाबाद, मऊनाथ भंजन, मुबारकपुर, आजमगढ़, मगहर, गोरखपुर। हथकरघा उद्योग रेशमी वस्त्र बनार वाराणसी, मिर्जापुर, संडीला, हरदोई, मरूनाथ भंजन, आजमगढ़। पीतल व कलई के बर्तन मुरादाबाद, बनारसी, हाथरस, हापुड़, फर्रुखाबाद। कालीन आप देखेंगे मिर्जापुर, आगरा। एतबा तेल में कन्नौज, गाजीपुर, जौनपुर। लकड़ी व नक्काशी में नगीना, बिजनौर, सहारनपुर। ताले चाकू व कैंची में अलीगढ़, मेरठ, मथुरा। प्रेस व प्रकाशन में आगरा, मथुरा, अलीगढ़, मेरठ, ठीक है। अन्य उद्योग देख लीजिए, ये शहरों का उद्योग अलीगढ़ ताला के लिए प्रसिद्ध, मुरादाबाद पीतल के बर्तन के लिए, खुर्जा चीनी मिट्टी के लिए बरेली, फर्नीचर के लिए मेरठ, खेल का सामान के लिए आगरा, सहारनपुर, लोहे के माठ के लिए मेरठ, कानपुर, लखनऊ। ये बैंडबाजी, हारमोनियम, तबला, बांसुरी के लिए लखनऊ, टार्च के लिए बनारस, सिल्क की साड़ी के लिए लखनऊ, चिकन के लिए भदोही, कारपेट के लिए। विशेष आर्थिक क्षेत्र नोएडा विशेष आर्थिक क्षेत्र परिक्षेत्र देश के आठ विशेष आर्थिक क्षेत्र परिक्षेत्र क्षेत्रों में उत्तर भारत का एकमात्र एक्सपोर्टिंग प्रोसेसिंग जोन है, एक और नोएडा विशेष आर्थिक क्षेत्र।
भदोही, बनारस, कानपुर, मुरादाबाद, आगरा में विशेष आर्थिक क्षेत्र विकसित किए जा रहे हैं अभी। जनसंख्या देख लीजिए उत्तर प्रदेश की, कुल जनसंख्या उनतीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है। पुरुष आप सभी जानते हैं दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस है। महिलाएं इनमें नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस हैं। और भारत की जनसंख्या का प्रतिशत सोलह दशमलव पाँच परसेंट उत्तर प्रदेश में रहते हैं। और दस की वृद्धि आप देखें बीस दशमलव दो परसेंट है। जनसंख्या घनत्व आठ सौ उन्नीस प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि वर्ग किलोमीटर में आठ सौ उनतीस लोग निवास करते हैं। साक्षरता दर सड़सठ दशमलव सात परसेंट, कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्याओं की प्रतिशत सतहत्तर दशमलव सात परसेंट, कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या की प्रतिशत बाईस दशमलव तीन परसेंट। वहीं आप लोग अगर लिंगानुपात देखें तो नौ सौ बारह है, यानी कि आप देखिए कितना अट्ठासी लड़कों को कुमारा रहना पड़ेगा, समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि लड़कियां कम हैं। ग्रामीण में देखें तो नौ सौ अठारह है, गांव की तरफ देखेंगे आप लोग तो थोड़ी बढ़ोतरी है, और नगरियों में, नगर में आप देखेंगे तो आठ सौ चौरानवे है, यानी कि नगरों की बुरी हाल है। वो कहते हैं कि नगर में लोग पढ़े लिखे रहते हैं, लेकिन वो तो और आप देखिए कि लड़कियों के साथ ज़्यादा भेदभाव कर रहे हैं। बाल जनसंख्या की बात करें तो बाल जनसंख्या जीरो से छः साल की तो तीन करोड़ सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकतीस है। एक कुल जनसंख्या में बाल जनसंख्या का प्रतिशत देखें तो पंद्रह दशमलव चार परसेंट है। बालकों की बाल संख्या, ए बालकों की बाल संख्या आप देखेंगे एक करोड़ इकसठ लाख पचासी हज़ार पाँच सौ इक्यासी है, टोटल पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट। और बालिकाओं की अगर आप देखें तो एक लाख एक करोड़ छियालीस छियालीस लाख पाँच हज़ार सात सौ पचास हैं। तो बचपन से ही आप देखिए भेदभाव रहता है। ग्रामीण बाल जनसंख्या दो करोड़ पचास लाख चालीस हज़ार पाँच सौ तिरासी है। ग्रामीण में बालकों की संख्या ये आप देखेंगे एक करोड़ इकतीस लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ पंचानवे है। ग्रामीण महिलाओं की बाल संख्या ये बालिकाओं की तो एक करोड़ उनतीस उन्नीस लाख चार हज़ार नौ सौ अठासी है। ये आप देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के हिसाब से है, ठीक है। और नगरीय बाल जनसंख्या संतावन लाख पचास हज़ार सात सौ अड़तालीस है। और नगरीय बालकों की संख्या आप देखें तो ये तीस लाख उनचास हज़ार नौ सौ छियासी है। और नगरीय बालिकाओं की संख्या आप देखेंगे सत्ताईस हज़ार सात सौ बासठ है। और शिशु लिंग अनुपात देखें तो नौ सौ दो है और ग्रामीण में नौ सौ छः है और नगरीय में आप देखेंगे आठ सौ पचासी है। तो शिशु लिंग अनुपात नौ सौ दो है और वैसे आप देखेंगे लिंग अनुपात नौ सौ बारह है। ये क्वेश्चन भी पूछ लेता है। अनुसूचित जनजाति की बात करें तो अनुसूचित जाति की जनसंख्या चार करोड़ तेरह लाख संतावन हजार छः सौ आठ है और अनुसूचित जाति की दशकीय वृद्धि 2001 से 2011 के मध्य सत्रह दशमलव सात परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है। अनुसूचित जा, जाति का लिंग अनुपात 908 है, ग्रामीण में 912 है और नगर में आप देखेंगे आठ सौ तिरासी है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की प्रतिशत में हिस्सेदारी देखें तो बीस दशमलव सात परसेंट है। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या अगर आप देखें किसकी, अनुसूचित जनजाति की, तो टोटल ग्यारह लाख चौंतीस हजार दो सौ तिहत्तर है। इसमें ग्रामीण क्षेत्र में दस लाख इकतीस हजार छिहत्तर है और नगर में आप देखेंगे एक करोड़ माफ करिए एक लाख तीन तीन हजार एक सौ एक संतानवे है। अनुसूचित जनजाति के लोग आप देखते हैं ग्रामीण में ही पसंद करते रहना। अनुसूचित जनजाति पुरुषों की बात करें तो आप देखेंगे इसमें पाँच पाँच लाख इक्यासी हजार तिरासी है और ग्रामीण में पाँच लाख छब्बीस हजार तीन सौ पंद्रह है और नगर में आप देखेंगे चौवन हजार सात सौ अड़सठ लोग रहते हैं अनुसूचित जनजाति के पुरुष। अनुसूचित जनजाति की महिलाओं की बात करें तो आप देखेंगे पाँच लाख तिरपन हजार एक सौ नब्बे है, ग्रामीण में आप देखेंगे पाँच लाख चार हजार सात सौ इकसठ है और नगर में आप देखेंगे नौ अड़तालीस हजार चार सौ उनतीस महिलाएं निवास करती हैं। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात ठीक है नौ सौ बावन है, सबसे अच्छा है। ग्रामीण ग्रामीण संख्या में नौ सौ उनसठ है, नगरीय जनसंख्या में आठ सौ चौरासी है। देखिए नगर में इनके साथ भी यहाँ भी लिंगानुपात घट जाता है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की प्रतिशत हिस्सेदारी देखें तो जीरो दशमलव सात पर जीरो दशमलव छः परसेंट है। ग्रामीण में आप देखें जीरो दशमलव सात परसेंट रहती है और नगर में आप देखेंगे जीरो दशमलव दो परसेंट रहती है। अब साक्षरता की बात कर लीजिएगा। साक्षरता में देखें तो ग्यारह करोड़ तैंतालीस ग्यारह करोड़ तैंतालीस लाख संतानवे हजार पाँच सौ पचपन लोग यहाँ साक्षर हैं। और साक्षरता की देखिए परिभाषा भी हमारे यहाँ बहुत अजीब रखी गई है, जो पढ़ लिख लेता है उसे साक्षर बना दिया जाता है, कह दिया जाता है। साक्षर पुरुष की देखें तो आप देखेंगे छः करोड़ बयासी हजार चौंतीस बयासी लाख चौंतीस हजार नौ सौ चौंसठ है और साक्षर महिलाएं चार करोड़ इकसठ लाख बासठ हजार पाँच सौ इक्यानवे हैं। साक्षरता दर देखें तो सड़सठ दशमलव सात परसेंट है। पुरुष पुरुष साक्षरता दर आप देखेंगे सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट है। महिला साक्षरता दर देखें तो संतावन दशमलव दो परसेंट है। ग्रामीण साक्षरता दर देखें तो पैंसठ परसेंट पैंसठ दशमलव पाँच परसेंट है। पुरुषों में छिहत्तर दशमलव तीन परसेंट है और महिलाओं में अड़तालीस दशमलव चार परसेंट है ग्रामीण क्षेत्र में। नगरीय साक्षरता पचहत्तर दशमलव एक परसेंट है, पुरुषों में अस्सी परसेंट अस्सी दशमलव चार परसेंट, महिलाएं साठ दशमलव नौ परसेंट। श्रमिक देख लीजिए, कुल श्रमिक का आप देखेंगे छः करोड़ अंठावन लाख चौदह हजार सात सौ पंद्रह है। कार्य सहभागिता दर इनकी बत्तीस दशमलव नौ परसेंट है, ग्रामीण में तैंतीस दशमलव चार परसेंट है, नगर में इकतीस दशमलव दो परसेंट है। कुल किसान एक लाख नब्बे एक करोड़ नब्बे लाख संतावन हजार आठ सौ अट्ठासी है। कुल श्रमिकों में किसानों की औसत का प्रतिशत उनतीस दशमलव जीरो परसेंट है, ग्राम में पैंतीस दशमलव छः परसेंट, नगर में चार दशमलव जीरो परसेंट।
उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देख लीजिए, जनगणना 2021 के अनुसार ग्यारह के अनुसार आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस है, जिनमें पुरुषों की जनसंख्या दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस है और महिलाओं की जनसंख्या आप देखेंगे नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस है। उत्तर प्रदेश में भारत की जनसंख्या भारत की सोलह दशमलव पाँच परसेंट जनसंख्या निवास करती है टोटल की। उत्तर प्रदेश में सबसे उत्तर प्रदेश भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है और विश्व के पांच सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश ब्राजील की जनसंख्या के लगभग बराबर है, पाकिस्तान की जनसंख्या के बराबर है लगभग। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद है, उनसठ लाख चौवन हजार तीन सौ इक्यानवे है। सबसे कम जनसंख्या महोबा की देखने को मिलेगी, आठ लाख पचहत्तर हजार नौ सौ अंठावन। तो ये भी याद रखिएगा। जनसंख्या प्रदेश की अधिकतम जनसंख्या वाले जिला इलाहाबाद उनसठ लाख चौवन हजार पाँच सौ इकतीस इक्यानवे के साथ पहले नंबर पर, मुरादाबाद सैंतालीस लाख बहत्तर हजार छः के साथ दूसरे नंबर पर, गाजियाबाद छियालीस लाख इक्यासी हजार छः सौ पैंतालीस के साथ तीसरे नंबर पर है। और उच्च उत्तर प्रदेश की न्यूनतम जनसंख्या वाले जिला महोबा आठ लाख पचहत्तर हजार नौ सौ अंठावन के साथ पहले नंबर पर, चित्रकूट नौ लाख नौ लाख इक्यानवे हजार सात सौ तीस के साथ तीसरे, हमीरपुर ग्यारह लाख चार हजार दो सौ पचासी के साथ तीसरे। सबसे कम आप देखेंगे महोबा की है और सबसे ज़्यादा इलाहाबाद की है। उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक पुरुष जनसंख्या वाले तीन जिले, इलाहाबाद में सबसे ज़्यादा इकतीस लाख इकतीस हजार आठ सौ सात, मुरादाबाद दूसरे पर, गाजियाबाद तीसरे पर। अगर आप लोग जनसंख्या याद रख सकते हैं तो रखिए, पहले नंबर को जरूर याद रखिएगा। और सबसे कम तीन जिले महोबा में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा, छः चार लाख छियासठ हजार तीन सौ अंठावन महोबा में कम है और इलाहाबाद में वैसे भी ज़्यादा है। और महिलाओं की स्थिति देखें तो इलाहाबाद में सबसे ज़्यादा है अट्ठाईस लाख बाईस हज़ार पाँच सौ चौरासी और महोबा में सबसे कम है महिलाओं की संख्या चार लाख नौ नौ हज़ार छः सौ। तो ये इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं, जिस तरह से याद रखना हो। दशकीय वृद्धि दर 2011 से एक से 2011 के बीच कितनी जनसंख्या बढ़ी? तो 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर 20.2 परसेंट रही, जिसमें से नगरीय दशकीय दशकीय वृद्धि दर 28.8 परसेंट और ग्रामीण वृद्धि दर 18.0 परसेंट रही है। तो ये भी याद रखिएगा। गौतम बुद्ध नगर सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाले जिले, गौतम नगर आप देखिए उन उनचास दशमलव एक परसेंट की दर से आप देखिए वृद्धि हुई है। गाजियाबाद दूसरे नंबर पर है, श्रावस्ती तीसरे पर। सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाले जिले कानपुर नगर है, नौ दशमलव नौ परसेंट की वृद्धि हुई है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, ये भी याद रखिएगा। हमीरपुर दूसरे पर है, बागपत तीसरे पर। लिंगानुपात में देख लीजिए दो हज़ार ग्यारह के आंकड़े के अनुसार आप देखेंगे उत्तर प्रदेश का लिंग अनुपात एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ बारह महिलाएं हैं, जो दो हज़ार एक में आप देखेंगे अठारह सौ आठ सौ अंठानवे थी, चौदह अधिक हुआ है। राज्य में सबसे अधिक लिंग अनुपात जौनपुर का है दस सौ चौबीस और सबसे कम लिंग अनुपात गौतम नगर का है पाँच सौ आठ सौ इक्यावन। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। जौनपुर सबसे ज़्यादा और कम में आप देखेंगे गौतम बुद्ध नगर। सबसे अधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले, जौनपुर सबसे ज़्यादा दस सौ चौबीस, आजमगढ़ दूसरे नंबर पर दस सौ उन्नीस, देवरिया दस सौ सत्रह महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुषों पर। सबसे कम जिले लिंगानुपात में तो गौतम बुद्ध नगर आठ सौ इक्यावन, बागपत हमीरपुर आठ सौ इकसठ, कानपुर नगर आठ सौ बासठ। जनसंख्या घनत्व जनगणना दो हज़ार ग्यारह के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग प्रति वर्ग किलोमीटर में एक वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, जो दो हज़ार एक से दो हज़ार एक के छह सौ नब्बे व्यक्ति से एक सौ उनतीस व्यक्ति अधिक हो गया, तो जनसंख्या बढ़ी है ना। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाले गाजियाबाद है, तीन हज़ार नौ सौ इकतालीस व्यक्ति रहते हैं वर्ग किलोमीटर में, और सबसे कम आप देखेंगे ललितपुर का है, दो सौ बयालीस व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। धार्मिक जनगणना दो हज़ार ग्यारह की जनगणना धार्मिक जनगणना के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य की कुल जनसंख्या में आप देखेंगे उन्नीस करोड़ नौ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस में से पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हजार छः सौ चौवन, यानी कि आप देखेंगे उन्यासी दशमलव तिहत्तर प्रतिशत हिंदू हैं। वही तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हजार नौ सौ सड़सठ उन्नीस दशमलव छब्बीस परसेंट मुस्लिम जनसंख्या है। और बड़े शहरों में शामिल गाजियाबाद में सर्वाधिक हिंदू हैं। गाजियाबाद में कुल हिंदुओं की हिस्सेदारी बयासी दशमलव आप देखेंगे पचास प्रतिशत है। वहीं मुस्लिम चौदह प्रतिशत, सिख जीरो दशमलव छियानवे परसेंट, ईसाई जीरो दशमलव अठहत्तर परसेंट, जैन जीरो दशमलव इकहत्तर परसेंट, बौद्ध धर्म की जनसंख्या जीरो दशमलव पंद्रह परसेंट है। उत्तर प्रदेश की कुल जन जल कुल कुल जनसंख्या में पचहत्तर फीसदी से अधिक हिंदुओं की जनसंख्या वाले जिले गाजियाबाद, झांसी, आगरा, कानपुर, गोरखपुर, इलाहाबाद हैं। प्रदेश की राजधानी लखनऊ की एक चौथाई से ज़्यादा संख्या मुस्लिमों की है। राज्य के बड़े शहर सर्वाधिक ए अट्ठाईस लाख सत्रह हजार एक सौ छप्पन जनसंख्या वाले महानगर लखनऊ महानगर में बीस करोड़ बीस लाख छब्बीस हजार छब्बीस हजार छः सौ छिहत्तर इकहत्तर दशमलव सात परसेंट हिंदू और सात लाख और बयालीस हजार पाँच सौ उनतीस प्रतिशत मुस्लिम रहते हैं लखनऊ में, ठीक है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के संसदीय क्षेत्र बनारसी शहर क्षेत्र में एक सत्तर दशमलव एक प्रतिशत हिंदू रहते हैं, जबकि मुसलमानों की प्रतिशत उनतीस परसेंट है। सहारनपुर नगर निगम ऐसा क्षेत्र है जहां की कुल जनसंख्या पचास परसेंट पचास दशमलव नौ परसेंट हिंदू, जबकि मुस्लिमों की हिस्सेदारी छियालीस परसेंट है। मुरादाबाद में आप देखेंगे नगर निगम में सर्वाधिक सैंतालीस प्रतिशत मुसलमान रहते हैं, हिंदुओं की संख्या यहाँ इक्यावन दशमलव सात परसेंट है।
और अलीगढ़ नगर निगम क्षेत्र भी मुसलमान मुस्लिम समाज की जनसंख्या तैंतालीस प्रतिशत है, जबकि हिंदुओं की पचपन दशमलव चार परसेंट है। और ये आंकड़े आप देखेंगे, उत्तर प्रदेश आंकड़ों को देखा जाए तो सूबे में अस्सी या अस्सी प्रतिशत से ऊपर हिंदुओं की संख्या वाले मात्र तीन ही शहर हैं, जो क्रमशः गाजियाबाद, झांसी और आगरा है। सत्तर से ऊपर और अस्सी किंतु अस्सी प्रतिशत से कम हिंदू वाले जिले की जनसंख्या पाँच है, जिसमें कानपुर, गोरखपुर, इलाहाबाद, लखनऊ, वाराणसी जिले आते हैं। वहीं सब पचास या सत्तर प्रतिशत हिंदू वाले जिलों की संख्या छः है। सूबे में चालीस प्रतिशत या अधिक मुस्लिम जिलों की संख्या तीन है, जिसमें सर्वाधिक मुस्लिम प्रतिशतता में मुरादाबाद में रहती है सैंतालीस दशमलव सैंतालीस प्रतिशत, और उसके बाद सहारनपुर और अलीगढ़ का स्थान आता है। इसी प्रकार उत्तर प्रदेश के बड़े शहरों में ईसाई, सिख और बौद्ध जैन की प्रतिशतता अधिकतर अत्यधिक कम है। उत्तर प्रदेश के सभी धर्मों के आंकड़ों से स्पष्ट है कि उत्तर प्रदेश की संपूर्ण जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतीस है, जिसमें पुरुष दस पुरुष आप देखेंगे दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस हैं और महिलाएं आप देखेंगे नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस है। कुल जनसंख्या में महिलाओं की प्रतिशत सैंतालीस दशमलव इकतालीस परसेंट है। एक और जहां हिंदुओं की सूबे में सबसे अधिक जनसंख्या है, तो वहीं दूसरी ओर बौद्ध धर्म की जनसंख्या सबसे कम है। लेकिन अजीब विडंबना है कि हिंदू जनसंख्या अधिक होते हुए भी महिलाओं का प्रतिशत सैंतालीस दशमलव पाँच पचपन परसेंट है। वही बौद्ध धर्म में महिलाओं की कुल जनसंख्या प्रतिशत सैंतालीस दशमलव इक्यानवे परसेंट है। ईसाई धर्म में महिलाओं का प्रतिशत सर्वाधिक अड़तालीस दशमलव इकहत्तर परसेंट है। इसके बाद मुस्लिम धर्म के स्थान आता है, जिसमें महिलाओं का प्रतिशत अड़तालीस दशमलव ये आप देखेंगे कितना अड़तीस परसेंट रहता है। तीसरे चौथे स्थान पर क्रमशः जैन और बौद्ध धर्म रहता है, जो आप देखेंगे सैंतालीस दशमलव छियानवे प्रतिशत और सैंतालीस दशमलव इक्यानवे प्रतिशत। सभी धर्म धर्मों में महिलाओं के प्रतिशत के लिहाज से आप देखें सबसे अंतिम पायदान पर सिख धर्म है, जो मात्र छियालीस दशमलव चौरानवे प्रतिशत है। बड़े शहरों में की कुल जनसंख्या आप देखें विभिन्न, देखिए आप लोग याद रख लीजिए इन्हें अगर रखना चाहें तो ठीक है। गाजियाबाद यहाँ आप देखेंगे छियालीस लाख इक्यासी हज़ार छः सौ पैंतालीस टोटल जनसंख्या है, बयासी दशमलव पचास परसेंट हिंदू, चौदह परसेंट मुस्लिम, जीरो दशमलव अठहत्तर परसेंट सिख हैं, ईसाई हैं और जीरो दशमलव छियानवे परसेंट सिख हैं, जीरो दशमलव पंद्रह परसेंट ये बौद्ध हैं और जीरो दशमलव इकहत्तर परसेंट जैन हैं। इस तरह से याद रखिएगा आप लोग। सर्वाधिक मुस्लिम जनसंख्या वाले जिले, ये आपके सर्वाधिक बड़े शहर जहाँ धर्मों विभिन्न धर्मों की हिस्सेदारी है, और इसमें जिला आप देखिए रामपुर तेईस लाख ए पैंतीस हज़ार आठ सौ उन्नीस हिंदू जनसंख्या, इसमें दस लाख दस लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ नब्बे है। और आप मुस्लिम जनसंख्या आप देखेंगे ग्यारह लाख इक्यासी हज़ार तीन सौ सैंतीस है। तो रामपुर आप देखते हैं आजमगढ़ यहीं से आते हैं ना। सर्वाधिक हिंदू जनसंख्या वाले जिले चित्रकूट, कुल जनसंख्या आप देखेंगे नौ लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ तीस है, जिसमें हिंदू आप देखेंगे नौ लाख उनसठ हज़ार तीन सौ तिहत्तर हैं, छियानवे दशमलव तैंतीस परसेंट। मुस्लिम यहाँ चौंतीस हज़ार पाँच सौ उनसठ हैं, तीन दशमलव चार सौ पचासी परसेंट। ये भी याद रख सकते हैं आप लोग। उत्तर प्रदेश में सभी धर्मों धर्मों एवं महिलाओं की जनसंख्या हिंदू में आप देखिए पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह बारह कुल जनसंख्या आपकी हो रही है, पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हज़ार छः सौ चौवन। इसमें पुरुष देखेंगे आठ करोड़ पैंतीस लाख पचपन हज़ार सात सौ चौबीस, महिलाएं सात करोड़ तिरप सत्तावन लाख छप्पन हज़ार नौ सौ तीस, कुल सैंतालीस दशमलव पचपन परसेंट। मुस्लिम में आप देखेंगे टोटल जनसंख्या है तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हज़ार नौ सौ सड़सठ महिलाएं पुरुष हैं इसमें एक करोड़ अंठानवे लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ चौदह और महिलाएं एक करोड़ अन एक करोड़ छियासी लाख सोलह हज़ार छः सौ तिरपन, अड़तालीस दशमलव चौंतीस अड़तीस परसेंट। सिख आप देखेंगे टोटल जनसंख्या इनकी 2011 के हिसाब से बात हो रही छः लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ, इसमें से तीन तीन लाख इकतालीस हज़ार चार सौ इक्यावन पुरुष हैं और तीन लाख दो हज़ार उनचास पुरुष महिलाएं हैं, छियालीस दशमलव चौरानवे परसेंट। और ईसाई में देखेंगे तो तीन लाख छप्पन हज़ार चार सौ अड़तालीस कुल जनसंख्या है उत्तर प्रदेश में। पुरुषों की देखें तो एक लाख बयासी हज़ार आठ सौ अड़तीस है और महिलाओं में एक लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ दस है, अड़तालीस दशमलव इकहत्तर। जैन में आप देख लीजिए टोटल जनसंख्या दो लाख तेरह हज़ार दो सौ सड़सठ है, पुरुष इसमें एक लाख दस हज़ार नौ सौ चौरानवे है, महिलाएं एक लाख दो हज़ार दो सौ तिहत्तर हैं, सैंतालीस दशमलव छियानवे परसेंट। बौद्ध में आप देखेंगे दो लाख छः हज़ार दो सौ पचासी लोग हैं, एक इसमें पुरुष से आप देखेंगे एक लाख सात हज़ार चार सौ चौबीस हैं, महिलाएं अंठानवे हज़ार आठ सौ इकसठ हैं, सैंतालीस दशमलव इक्यानवे परसेंट। ये याद रखिएगा। अब शिक्षा की बात कर लेते हैं। साक्षरता की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में स्थान नीचे से ही टॉप करता है, नीचे से पांचवा है। साक्षरता में हम देखिए उत्तर प्रदेश की बुरी स्थिति है, इसमें कोई दोहरा नहीं होनी चाहिए। और देश की तरह उत्तर प्रदेश में जो शिक्षा प्रणाली प्रचलित है वही अधिक अधिकांशतः कोठारी आयोग की संस्थितियों पर आधारित है। कोठारी आयोग को याद रखिएगा। शिक्षा के संबंध में दी गई कोठारी आयोग की संस्तुतियों को उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था। शिक्षा आयोग ने डिग्री तक पहुंचने वाले पंद्रह वर्ष दस प्लस टू प्लस थ्री एक समान ढांचे का सुझाव दिया था। अब नई आपकी शिक्षा नीति आई हुई है, अब आप देखिए वो लागू होती है और जब चालू होने लगती है तो उसके बाद आप लोग याद रख पाएंगे। और उसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोगों ने देखी है तो उसे ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। राज्य में उन्नीस सौ बहत्तर तक शिक्षा निदेशक के अंतर्गत प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च और प्रशिक्षण स्तर की शिक्षा संचालित थी। शिक्षा के बढ़ते कार्यों व उसमें नए नए सुधारों को ध्यान में रखते हुए उन्नीस सौ बहत्तर में शिक्षा निदेशालय की तीन भागों में बांटकर अलग अलग शिक्षा निदेशक, बेसिक शिक्षा निदेशक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा निदेशक के पदों का सृजन कर दिया गया है। और फिर आप देखेंगे प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थाओं के गतिशील प्रभावी नियंत्रण देने के उद्देश्य से उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य शिक्षण अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई। इसके लिए अलग से एक निदेशक की नियुक्ति की गई। प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु महत्वपूर्ण परियोजनाएं संचालित की गई हैं, जो इस प्रकार विद्यालयों ने में मध्याह्न भोजन मध्याह्न भोजन योजना कार्यक्रम, राष्ट्रीय कार्यक्रम, सर्व शिक्षा अभियान में भारत सरकार का अंशदान सड़सठ पैंसठ प्रतिशत और तथा राज्य सरकार का पैंतीस परसेंट है। कक्षा एक से कक्षा एक से आठवीं तक बालक एवं बालिकाओं को नवीन शिक्षा प्रणाली द्वारा शिक्षा प्रदान किए जाने के उद्देश्य से आधुनिक पद्धति पर आधारित लखनऊ और सैफई में एक एक अभिनव विद्यालय की स्थापना की गई। शिक्षा मित्र योजना का उद्देश्य प्राथमिक विद्यालयों में निर्धारित मान मानकानुसार अध्यापक अध्यापक छात्र अनुपात को बनाए रखने के एवं ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ही ग्राम्य शिक्षा से जोड़ने के लिए शिक्षा मित्र योजना का कार्यान्वयन दो हज़ार सन दो हज़ार दो हज़ार एक से प्रारंभ किया गया है। निःशुल्क पाठ्यपुस्तक की व्यवस्था के अंतर्गत सभी परिषदों परिषदीय विद्यालयों में एक से आठ तक के समस्त बच्चों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तक उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई है। और निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण के अंतर्गत बेसिक शिक्षा परिषद परिषदीय प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों एवं अशासकीय सहायता प्राप्त उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अध्ययनरत गरीब रेखा से ऊपर बालकों को प्रति बालक दो सेट निःशुल्क यूनिफॉर्म उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई है। चलिए माध्यमिक शिक्षा उन्नीस सौ बहत्तर तक प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर शिक्षा शिक्षा निदेशक उत्तर प्रदेश के नियंत्रण में थी और वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आप देखेंगे माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का अलग से गठन कर दिया गया। इसी के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में से माध्यमिक शिक्षा का संचालन किया जा रहा है। उन्नीस सौ बयासी में इलाहाबाद उन्नीस सौ बयासी में इलाहाबाद में माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड का गठन किया गया। इसका काम राज्य के माध्यमिक विद्यालयों के लिए शिक्षकों का चयन करना है। और आप देखेंगे माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश इलाहाबाद सम्मत संभवतः देश की सबसे बड़ी परीक्षा लेने वाली संस्था है। कन्या विद्या धन योजना का उद्देश्य प्रदेश में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु आर्थिक दशा से कमजोर परिवारों की ऐसी छात्राओं जिन्होंने इंटर की परीक्षा इसके समकक्ष कोई परीक्षा उत्तीर्ण कर ली है तो उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक मुश्त तीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी।
पढ़ें बेटियां बड़े बेटियां योजना के अंतर्गत प्रदेश में आर्थिक कारणों से शिक्षा से वंचित समस्त वर्गों के गरीब की गरीब गरीबी रेखा से नीचे और अंत्योदय परिवारों की छात्राओं को हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के उपरांत कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश लेकर अध्ययनरत छात्राओं को प्रोत्साहन स्वरूप का एक मुफ्त तीस हजार रुपये धनराशि प्रदान करने हेतु यह योजना दो हज़ार बारह तेरह से शुरू की गई थी। उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा निदेशालय निदेशालय उत्तर प्रदेश इलाहाबाद द्वारा उच्च शिक्षा का संस्थान संचालन किया गया है। उच्च शिक्षा के नियंत्रण और निर्देशन हेतु उन्नीस सौ बहत्तर में उच्च शिक्षा निदेशालय की इलाहाबाद में स्थापना की गई। और राज्य के प्रमुख विश्वविद्यालय देख लीजिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी। काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में है, उन्नीस सौ सोलह में इसकी स्थापना हुई थी। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ में है, उन्नीस सौ इक्कीस में इसकी स्थापना हुई थी। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय रायबरेली में है, उन्नीस सन दो हज़ार तेरह में इसकी स्थापना हुई थी। रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी में है, दो हज़ार दस में इसकी स्थापना हुई थी। राज्य के विश्वविद्यालय लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ में उन्नीस सौ इक्कीस में इस, इसकी स्थापना हुई थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा में है, उन्नीस सौ सत्ताईस में इसकी स्थापना हुई थी। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर में है, उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय बनारस में है, उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। छत्रपति साहूजी महाराज विश्वविद्यालय एकानपुर में है, उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ में उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। महात्मा गांधी काशी विद्यालय पीठ बनारस में उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी में उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद में उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली में उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर में उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी। डॉक्टर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ में सन 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा में सन 2002 में इसकी स्थापना हुई थी। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विश्वविद्यालय लखनऊ में सन 2005 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश विकलांग उद्धार डॉक्टर शकुंतला मिश्रा विश्वविद्यालय लखनऊ में 2008 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय सन 2010 में लखनऊ में है, 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। मदन मोहलवी मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय गोरखपुर में सन 2013 में इसकी स्थापना हुई। सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर में है, 2015 में इसकी स्थापना हुई। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई में है, 2016 में इसकी स्थापना हुई थी। हरकोर्ट बटलर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय 2016 में, जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय बलिया 2016 में, और मुक्त विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय इलाहाबाद में उन्नीस सौ अंठानवे में, दयालबाग एजुकेशन शिक्षण संस्थान दयालबाग आगरा में ये आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्यासी में, पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली में उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई। केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान सारनाथ वाराणसी में उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई।
इलाहाबाद एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट है नैनी इलाहाबाद में है, सन 2000 में इसकी स्थापना हुई। Indian Institute of Information Technology Allahabad में सन 2000 में इसकी स्थापना हुई। भातखंडे म्यूजिक इंस्टीट्यूट लखनऊ में है, इसकी स्थापना सन 2001 में हुई। और राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान इलाहाबाद में है, सन 2002 में इसकी स्थापना हुई। जेपी सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नोएडा में है, सन 2004 में इसकी स्थापना हुई। शोभित अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान मेरठ में है, सन 2006 में इसकी स्थापना हुई। नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय इलाहाबाद में 2008 में इसकी स्थापना हुई। कुछ निजी विश्वविद्यालय, इंटीग्रल विश्वविद्यालय कुर्सी रोड लखनऊ 2004 में, एमिटी विश्वविद्यालय नोएडा गौतम नगर बुद्ध नगर 2005 में, मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय रामपुर में 2006 में, मंग मंगलायतन विश्वविद्यालय अलीगढ़ में 2006 में, स्वामी विवेकानंद सेवा भारती विश्वविद्यालय मेरठ में 2008 में, तीर्थकर महावीर विश्वविद्यालय मुरादाबाद में 2008 में, शारदा विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर 2009 में, जी जी एल ए विश्वविद्यालय मथुरा में 2010 में, इन्वर्टिस विश्वविद्यालय बरेली में 2010 में, मोनाड विश्वविद्यालय हापुड़ में 2010 में, नोएडा इंटरनेशनल विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर में 2010 में, आई एफ टी एस विश्वविद्यालय ओंकार ओंकार धाम लोधीपुर राजपूत दिल्ली रोड मुरादाबाद में है 2010 में, वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय गजरौला ज्योतिबा फुले नगर 2010 में, बाबू बनारसी दास विश्वविद्यालय लखनऊ 2010 में। और आप देखेंगे ए गलगोटियाज विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर में 2011 में, शिव नाडर विश्वविद्यालय दादरी गौतम बुद्ध नगर में 2011 में, और श्री राम स्वरूप मेमोरियल विश्वविद्यालय बाराबंकी में 2012 में, द ग्लोकल ग्लोकल यूनिवर्सिटी सहारनपुर में 2012 में, शोभित विश्वविद्यालय सहारनपुर में 2012 में, बेनेट विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2016 में, एरा विश्वविद्यालय लखनऊ में 2016 में, आईआईटी आईआईएमटी विश्वविद्यालय मेरठ में 2016 में। प्राथमिक शिक्षा राज्य में 78 सरकारी पॉलिटेक पॉलिटेक्निक, 19 अनुदानित पॉलिटेक्निक और दो सौ चौंतीस निजी पॉलिटेक्निक संचालित हैं। तो ये 2000 सन 2000 में आप देखें लखनऊ में उत्तर प्रदेश प्राविधिक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। सन 2010 में महामाया प्राविधिक विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर की स्थापना की गई थी। 2010 में उत्तर प्रदेश प्राविधिक विश्वविद्यालय का नाम बदलकर गौतम बुद्ध प्रा, प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ कर दिया गया था। चिकित्सा शिक्षा प्रदेश में मेडिकल शिक्षा प्रदान करने तथा जनता को स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं प्रदान करने के लिए मेडिकल विश्वविद्यालय मेडिकल कॉलेज हैं। किंग ए मेडिकल विश्वविद्यालय, किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय लखनऊ, छत्रपति साहूजी महाराज चिकित्सा विश्वविद्यालय इसका नाम 2002 में, किंग जॉर्ज जन दंत विश्वविद्यालय लखनऊ में 2004 में, doctor Ram Manohar Lohia Institute of Memorial Sciences Lucknow में 2004 में, संजय गांधी स्नातकोत्तर आयुर्वेद आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ में डीम्ड विश्वविद्यालय 2002 में, धन्वंतरी चिकित्सा विश्वविद्यालय लखनऊ में 2002 में medical college, Sarojini Naidu medical college एवं चिकित्सालय आगरा में अठारह सौ चौवन में, समझ रहे हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी स्मारक मेडिकल कॉलेज ये कानपुर में उन्नीस सौ छप्पन में, मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज इलाहाबाद में उन्नीस सौ इकसठ में, लाला लाजपत राय स्मारक मेडिकल कॉलेज मेरठ में उन्नीस सौ तिरसठ में, महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज झांसी उन्नीस सौ पैंसठ में, बाबा राघवदास मेडिकल कॉलेज गोरखपुर में उन्नीस सौ उनहत्तर में, लक्ष्मी पत सिंघानिया हृदय रोग संस्थान उन्नीस सौ पचहत्तर में, नर्सिंग कॉलेज कानपुर ये उन्नीस सौ बहत्तर में, वाराणसी व वाराणसी व अलीगढ़ मेडिकल कॉलेज बनारसी अली से विश्वविद्यालय से समृद्ध है ये अलीगढ़ विश्वविद्यालय से। राज्य में इस तरह से आप देख सकते हैं सात होम्योपैथिक चिकित्सा महाविद्यालय लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, फैजाबाद, गाजीपुर, आजमगढ़, मुरादाबाद जिलों में स्थित हैं, आपको देखने को मिल जाएंगे। निजी क्षेत्र के में स्थापित तीन होम्योपैथिक विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर, आगरा और इलाहाबाद में। ये याद रखिए बढ़ते रहते हैं, तो इस पर ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। आप लोग जब करंट अफेयर्स पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोग सब समझ पाएंगे। ये राज्य में आठ राजकीय आयुर्वेद कॉलेज लखनऊ, पीलीभीत, झांसी, बरेली, मुजफ्फरनगर, अतर्रा, बांदा, हंडिया, इलाहाबाद, वाराणसी। राज्य में राजकीय यूनानी कॉलेज लखनऊ में, इलाहाबाद में है। उस समय के अखिलेश मुख्यमंत्री थे। 2016-17 में बजट पेश करते हुए बता कन्नौज, ये याद रखिएगा। अब परिवहन और संचार की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश परिवहन के मुख्य साधन सड़क परिवहन, रेल, वायु, जल, आप समझ रहे हैं, सभी से परिवहन होता है, जाते हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम राष्ट्रीयकृत परिवहन 15 मई उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रारंभ हुआ था। 2012-13 में राजस्व ग्राम ग्रामों के बहुमुखी विकास हेतु डॉक्टर राम मनोहर लोहिया समग्र ग्राम विकास योजना प्रारंभ की गई थी। यमुना एक्सप्रेसवे, पूर्व नाम ताज एक्सप्रेसवे, उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर ग्रेटर नोएडा से शुरू होकर अलीगढ़, मथुरा, हाथरस होते हुए आगरा तक जाता है। अभी हाल ही में आप देखिए हमने करंट अफेयर्स उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में कवर किया हुआ है, उसे जाकर आप लोग जरूर देखिएगा। एशिया का सबसे लंबा साइकिल हाईवे इटावा आगरा के मध्य 207 किलोमीटर। देश का सबसे लंबा four lane green field ex green field expressway Agra Lucknow के मध्य 302 किलोमीटर। सड़क परिवहन परिवहन के साधनों में सबसे महत्वपूर्ण साधन है। उत्तर प्रदेश में सड़कों का जाल बिछा हुआ है। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम का निगम निगम का गठन 1 जून दो उन्नीस सौ बहत्तर को किया गया था। इसका मुख्यालय लखनऊ में है। कहाँ? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश में परिवहन निगम का केंद्रीय कार्यशाला एवं प्रशिक्षण संस्थान कानपुर में है। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम को 10 क्षेत्रों में बांटा गया। आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद, बरेली, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, टनकपुर और बनारसी। नौ बड़े नगरों में महानगरों बस सेवा की व्यवस्था की गई है। आगरा, लखनऊ, इलाहाबाद, वाराणसी, गोरखपुर, मुरादाबाद, बरेठी, बरेली, मेरठ, गाजियाबाद। प्रत्येक क्षेत्र का एक महाप्रबंधक होता है, एक आयुक्त होता है जो समन्वय का काम करता है। निगम का एक अध्यक्ष भी होता है।
ये आप सभी जानते होंगे। प्रदेश से गुजरने वाले सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राजमार्ग संख्या दो है, दिल्ली से कोलकाता तक, तक जाता है। इसकी लंबाई 770 किलोमीटर है। जनरथ सेवा निगम द्वारा राजधानी लखनऊ से राज्य के कई जिला मुख्यालयों तक कम किराए वाली वातानुकूलित जनरथ बसों का संचालन किया जा रहा है। लोहिया ग्रामीण बस सेवा निगम द्वारा प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्रों में सस्ती सुलभ यात्रा हेतु फरवरी 2015 में यह सेवा शुरू की गई थी। इस सेवा के तहत किराया सामान्य बसों में से 25% कम रहेगा। रेडियो टैक्सी सेवा प्रदेश के नगर निगम नगर निगम वाले नगरों में निजी क्षेत्र के माध्यम से सुरक्षित, आरामदायक, वातानुकूलित परिवहन साधन उपलब्ध कराने के उद्देश्य से 22 नवंबर 2013 को लखनऊ में यह सेवा शुरू की गई थी। राज्य में राष्ट्रीय मार्ग का नवीकरण प्रत्येक तीन वर्ष बाद, राज्य मार्गों का पाँच वर्ष बाद, मुख्य जल जिला मार्गों का छः प्रति छः वर्ष बाद और अन्य जिला मार्गों ग्रामीण मार्गों का आठ प्रतिशत बाद किया जाएगा, आठ साल बाद। प्रत्येक वर्ष एक हज़ार किलोमीटर नए नहर पटरियों को पक्का किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सड़क सुरक्षा नीति 2014। उत्तर प्रदेश में सड़क दुर्घटना की रोकथाम, यातायात प्रबंधन हेतु 22 सितंबर 2014 को उत्तर प्रदेश में सड़क सुरक्षा नीति 2000 लागू की गई थी। 2014 उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जहां सड़क सड़क सुरक्षा नीति लागू की गई। सड़क सुरक्षा नीति के तहत न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड सहयोग से हाईवे पुलिस का गठन किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम गलियारा को छह लेन की सड़क प्रदेश के झांसी जिले से एक दूसरे को काटती है। सिलसिला से चलने वाली छह लेन की सड़क प्रदेश में पूर्व से पूर्व से प्रवेश करने के बाद लखनऊ तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 28 और लखनऊ के बाद झांसी तक राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 25 का अनुसरण करती है। विधानसभा विधान परिषद के क्षेत्र सड़क निर्माण, इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक विधानसभा विधान परिषद क्षेत्र के ग्रामीण शहरी भाग में पाँच किलोमीटर तक सड़कों का निर्माण सदस्य की अनुमति से किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल ये बढ़ती रहती है, आठ हज़ार सात सौ ग्यारह किलोमीटर है, जो देश के आप देखेंगे देश में प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाले सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग दो है। यमुना एक्सप्रेस वे, ये यमुना एक्सप्रेस वे पूर्व नाम इसका ताज एक्सप्रेस वे उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा जिलों से होकर गुजरता है। एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच सौ सैंतीस किलोमीटर लंबा यह छः लेन आठ लेन तक परिवर्तित हो सकता है। एक्सप्रेस वे ग्रेटर नोएडा को आगरा से जोड़ता है। यह भारत का सबसे लंबा छः lane controlled access express way stretch है। आगरा लखनऊ लखनऊ एक्सप्रेस वे ये छः लेन छः लेन वाली इस एक्सप्रेस की लंबाई 302 किलोमीटर है। और आप देखें आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर नगर, हरदोई, उन्नाव, लखनऊ जिलों से गुजरता है। इस एक्सप्रेस वे एक्सप्रेस वे आगरा और लखनऊ के मध्य सड़क मार्ग से लगने वाले वाला यात्रा समय लगभग आधा हो जाएगा। देश के सबसे लंबी एलिवेटेड रोड, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 30 मार्च 2021 2018 को गाजियाबाद जिले में एलिवेटेड रोड का उद्घाटन छह लेन का। यह देश की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड है। यह elevated road UP gate gate से करहेड़ा तक निर्मित है। इस रोड की औसत गति 80 किलोमीटर प्रति घंटे वाहन चलाने की अनुमति है। Eastern peripheral expressway, eastern peripheral expressway का पीएम मोदी ने 27 मई 2018 को उद्घाटन किया है। उद्घाटन दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर 9 किलोमीटर के पहले खंड पर किया गया है। यह एक्सप्रेसवे सोनीपत, बागपत और गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, फरीदाबाद और पलवल को जोड़ता है। यह सोलर पावर से लैस देश का पहला एक्सप्रेसवे यह नेशनल हाईवे दो के अंतर्गत आता है। ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए में बना एक्सप्रेसवे छः लेन का है। दोनों तरफ आप देखें चार लेन है और चौदह लेन प, प, का पहला एक्सप्रेसवे है। पाँच हज़ार पाँच सौ रिकॉर्ड दिनों में बनाया गया है। सबसे तेज एक्सप्रेसवे एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ी चलाने की अनुमति है। उत्तर प्रदेश से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग कहाँ से कहाँ तक जाते हैं? राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या हो गई। उत्तर प्रदेश में कुल लंबाई कितनी है? ये आप देखेंगे राष्ट्रीय राजमार्ग दो, दिल्ली मथुरा आगरा कानपुर इलाहाबाद वाराणसी कोलकाता तक 770 किलोमीटर इसकी लंबाई है उत्तर प्रदेश में। तीसरा आप देखेंगे तो आगरा ग्वालियर इंदौर नासिक मुंबई, ये 26 किलोमीटर उत्तर प्रदेश से गुजरता है, इसकी लंबाई है उत्तर प्रदेश में। राज, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात बनारसी मंगवाना रीवा कन्याकुमारी 128 किलोमीटर है इसकी उत्तर प्रदेश में लंबाई। आगरा ग्यारह आगरा जयपुर बीकानेर इक्यावन किलोमीटर, चौबीस दिल्ली बरेली लखनऊ 430 किलोमीटर, पच्चीस लखनऊ कानपुर झांसी शिवपुरी दो सौ सैंतीस किलोमीटर, छब्बीस झांसी लखना लखनादेव 128 किलोमीटर और सत्ताईस इलाहाबाद मंगवाना तैंतालीस किलोमीटर, अट्ठाईस लखनऊ वाराणसी दो सौ उनसठ किलोमीटर, उनतीस गोरखपुर गाजीपुर वाराणसी एक सौ छियानवे किलोमीटर, छप्पन लखनऊ और वाराणसी दो सौ पचासी किलोमीटर, अंठावन गाजियाबाद मेरठ हरिद्वार मानादर्रा पाँच सौ सत्ताईस किलोमीटर है उत्तर प्रदेश में इसकी लंबाई, ठीक है। और छियासी कानपुर देवास ये छः सौ चौहत्तर किलोमीटर है, सतासी रामपुर नैनीताल तिरासी किलोमीटर है, इक्यानवे गाजियाबाद कानपुर चार सौ पाँच किलोमीटर है, बानवे भोगांव ग्वालियर एक सौ इकहत्तर किलोमीटर है, तिरानवे आगरा अलीगढ़ चंदौसी मुरादाबाद दो सौ बीस किलोमीटर है और छियानवे फैजाबाद सुल्तानपुर प्रतापगढ़ इलाहाबाद ये एक सौ साठ किलोमीटर है, संतानवे गाजीपुर जमनिया सैयद राजा ये पैंतालीस किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश में लोक निर्माण विभाग की सड़क की कुल लंबाई एक लाख छियालीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस किलोमीटर। ये आप देखिए बढ़ती रहती हैं, इसलिए आप लोग जब पेपर देने जा रहे हैं उस साल का करंट अफेयर्स याद रखा करिएगा। रेल परिवहन की भारतीय रेल व्यवस्था एशिया की दूसरी सबसे बड़ी और विश्व की चौथी सबसे बड़ी रेल व्यवस्था है। यह देश का सबसे बड़ा शासकीय प्रतिष्ठान है। इकतीस मार्च 2017 तक राज्य में रेल मार्ग की कुल लंबाई नौ हज़ार एक सौ सड़सठ सड़सठ किलोमीटर है।
अठारह रेल जोन हो गए, दो जोनों का मुख्यालय उत्तर प्रदेश में, पूर्वोत्तर रेल का गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश मध्य रेलवे का इलाहाबाद में। राज्य में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स बनारस में स्थित है। रेल सुरक्षा आयोग का मुख्यालय लखनऊ में है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा ट्रांसपोर्ट नगर से चारबाग लखनऊ मेट्रो का उद्घाटन पाँच सितंबर 2017 को किया गया था। मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय कर दिया गया। वायु परिवहन इलाहाबाद में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र है, यहीं हवाई अड्डे विद्यालय और संचार विद्यालय भी हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी फुर्सतगंज रायबरेली में, गोरखपुर नगर में सामरिक महत्व का ये वायु सेना का हवाई अड्डा स्थित है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे चौधरी चरण सिंह राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ओमा अमौसी हवाई अड्डा लखनऊ में देखने को मिलेंगे, चकेरी हवाई अड्डा कानपुर में, बमरौली हवाई अड्डा इलाहाबाद में, और आप देखेंगे खिरिया हवाई अड्डा आगरा में, हिंडन हवाई अड्डा गाजियाबाद में, बरेली हवाई अड्डा बरेली में, लाल बहादुर शास्त्री के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बाबतपुर हवाई अड्डा बनारसी में, सरसावा हवाई अड्डा सहारनपुर में, फैजाबाद एयरपोर्ट फैजाबाद में, झांसी हवाई अड्डा झांसी में, doctor B R Ambedkar airport Meerut में, सैफई एयरपोर्ट फ्लाइंग स्कूल के रूप में विकसित है। जल परिवहन देख लीजिए, ये आप सभी जानते हैं प्रदेश की गंगा, यमुना, घाघरा और गोमती नदियों में नौका वाहन की व्यवस्था है। इलाहाबाद से हल्दिया पश्चिम बंगाल के मार्ग को भारत सरकार ने राष्ट्रीय जलमार्ग एक घोषित किया है, जो देश का सर्वाधिक लंबा 20 किलोमीटर आंतरिक जलमार्ग है। यह गंगा नदी से होकर गुजरता है। संचार के माध्यम की बात करें तो संचार के साधनों में मुख्य रूप से डाक सेवाएं और दूरभाष सेवाएं हैं। 2009-10 के आंकड़ों के अनुसार राज्य में डाकघरों की संख्या सत्रह हज़ार छः सौ छियासठ है। सरकार द्वारा डाक को दूरगामी बनाने के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में पिन कोड के आधार पर प्रदेश के डाकघरों का पिन कोड निर्धारित किया है। मार्च उन्नीस सौ चौवन में आगरा और कोलकाता के मध्य टेलीग्राफ द्वारा संदेश भेजे जाने से उत्तर प्रदेश में भी दूरसंचार का युग आरंभ हुआ था। भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल की मोबाइल सेवा का शुभारंभ ये आप देखें 19 अक्टूबर 2002 में किया गया था। बेचारी बीएसएनएल। भारत में सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा 18 फरवरी 1911 में इलाहाबाद से नैनी के बीच प्रारंभ हुई थी, तो ये पॉइंट भी याद रखिए। उत्तर प्रदेश में राज्य सूचना केंद्र लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश में चलचित्र निगम लिमिटेड की स्थापना 10 सितंबर दो उन्नीस सौ पचहत्तर को की गई थी। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा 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 प्रदेश के सांस्कृतिक, पर्यटन, कृषि, साहित्यिक, औद्योगिक, ग्राम विकास तथा अन्य विकास संबंधी विषयों पर वित्त चित्र, वर्तमान घटनाक्रम पर समाचार चित्र निर्मित करने का कार्य किया जाता है। तो ये बात हो गई है। अब देख लीजिए उत्तर प्रदेश में जो वन और राष्ट्रीय एवं अब राष्ट्रीय अभियान उद्यान है उन्हें देख लीजिए। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कुल भौगोलिक क्षेत्र के तैंतीस दशमलव तीन परसेंट प्रतिशत भूभाग पर वन होने चाहिए, होने चाहिए, लेकिन हो तब तो। भारतीय वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल भौगोलिक अभिलेख अभिलेखित वन क्षेत्र आप देखेंगे कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का छः दशमलव जीरो तीन पर जीरो नौ परसेंट है, यानी कि बुरी स्थिति है। और आप देखते हैं हर दो साल में ये रिपोर्ट आती रहती है। तो आप लोग जो हम लोगों ने करंट अफेयर्स कवर किया हुआ है उसमें कवर किया हुआ है उसे देख लीजिए आप लोग।
और आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्रों को बढ़ाने के लिए बरेली, पीलीभीत, बिजनौर, मेरठ, बदायूं और सहारनपुर जैसे जिलों में हाईटेक नर्सरी विकसित करने का कार्य शुरू हो रहा है। 11 जुलाई 2016 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्रीन यूपी क्लीन यूपी अभियान के तहत 5 करोड़ से अधिक वृक्ष लगाने का रिकॉर्ड स्थापित किया गया था। और एक बात और होती है, करोड़ों का फंड आता है इसके लिए, लेकिन आप देखते हैं कि पेड़ लगाकर भूल जाते हैं, उसकी देखभाल करना, उन्हें बड़ा करना भी जिम्मेदारी होनी चाहिए, चाहे वो कम ही पेड़ क्यों ना लगाए जाएं, पूरी जिम्मेदारी होनी चाहिए। पहले वन केंद्रीय सरकार के संरक्षण में होते थे, किंतु 1935 से वे राज्य सरकार की संपत्ति हो गए। पूर्ण राज्य वन प्रबंधन प्रधान कंजर्वेटिव ऑफ फॉरेस्ट होता है, उसके नीचे conservative wait of forest, conservate deputy conservate, forest ranger, forest forester, forest guard होता है। वन संबंधी शिक्षा का प्रारंभ 1978 में फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून से हुआ था। अठारह सौ चौरासी में इनका नाम बदल, इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट कॉलेज देहरादून रखा गया था। ये आप देखिए अठारह सौ नहीं उन्नीस सौ चौरासी होगा। वर्तमान में इसका नाम इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज है, केवल रेंजर की शिक्षा दी जाती है। 1912 में दक्षिण भारत के तमिलनाडु के कोयम्बटूर में के दक्षिण फॉरेस्ट रेंजर कॉलेज की स्थापना हुई थी। 1914 में देहरादून में फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ उनतीस में एक और वन अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई थी। प्रशासनिक दृष्टि से छह वर्गों में विभाजित होता है। आरक्षित वन, इन वनों में वृक्षों की काटना, पशुओं को चराना अवैध होता है। रक्षित वन, स्थानीय लोगों को पशु चराने और लकड़ी काटने की सुविधा होती है। अवर्गीकृत वन, आप देखेंगे इन वनों में वृक्षों को काटना और पशुओं को चराना स्वतंत्रतापूर्वक स्वतंत्रतापूर्वक किया जाता है। राजकीय वन, ये वन पूर्ण रूप से सरकार के नियंत्रण में होते हैं। सामुदायिक वन, ये वन स्थानीय जिला परिषदों और नगर पालिकाओं के नियंत्रण में होते हैं। निजी वन, ये वन व्यक्तिगत लोगों के अधिकार में होते हैं। वन नीति 26 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे को राज्य सरकार द्वारा राज्य वन नीति के नीति घोषित किया गई गई थी, जिसका मुख्य उद्देश्य पर्यावरण स्थिरता और पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखना है। और आप देखेंगे सर्वाधिक वन वाला जिला सोनभद्र, न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला संत रविदास नगर, राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ये भी जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया है। टाइगर रिजर्व दुधवा और पीलीभीत, प्राणी उद्यान लखनऊ कानपुर, राज्य की प्रथम पक्षी विहार नवाबगंज पक्षी विहार, राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार लाख बहो बहोसी पक्षी विहार, राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार पटना पक्षी विहार, राज्य का प्रथम वन्यजीव विहार चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार, राज्य का सबसे छोटा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, हाथियों के संरक्षण हेतु केंद्र द्वारा उन्नीस सौ बानवे में शुरू की गई थी प्रायोजित प्रोजेक्ट एलिफेंट, एलिफेंट रिजर्व स्थापित करने की योजना सहारनपुर बिजनौर में। उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान वन्यजीव विहार और प्राणी उद्यान, ये देख लीजिए दुधवा राष्ट्रीय उद्यान लखीमपुर खीरी में चार सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ये आप देखेंगे नौ सौ उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ बाघ, तेंदुआ, घड़ियाल, मगर, कछुआ, अजगर, सांवर, चीतल, पांडा, काकड़, बारहसिंगा, गंडा, भालू देखने को मिल जाएगा। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार ये चंदौली में देखने को मिल जाएगा, अठहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी।
यहाँ आपको तेंदुआ, काला हिरन, चिंकारा, चीतल, सांभर, लकड़बग्घा, गीदड़, भेड़िया, सही सही भालू देखने को मिल जाएगा। किशनपुर वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में 204 वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, चीतल, फाड़ा, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, लंगूर, बंदर, विभिन्न स्थानीय और प्रवासी पक्षी देखने को मिल जाएंगे। कतरनिया घाट वन्यजीव विहार बहराइच में 400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। तेंदुआ, बाघ, बारहसिंगा, चीतल, फाड़ा, काला मृग, नीलगाय, गेंडा, घड़ियाल, मगर, जंगली सुअर, गीदड़, सेही, ऊद, बिलाव, बंदर, विभिन्न स्थानीय प्रवासी पक्षी मिल जाएंगे। रानी वन्यजीव विहार बांदा चित्रकूट में दो सौ तैंतीस तेईस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। तेंदुआ, बाघ, साबर, चीतल, नील गाय, जंगली सुअर, काला मृग, गीदड़, सेही, उद बिलाव, बंदर और आप देखेंगे विभिन्न स्थानीय और प्रवासी पक्षी भी मिलते हैं। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में देखने को मिलेगा, पाँच दशमलव चार वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। काला मृग, नीलगाय, जंगली सुअर, लंगूर, बंदर, विभिन्न पक्षी यहाँ मिल जाएंगे। राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार आगरा इटावा में छह सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी स्थापना हुई थी। घड़ियाल, मगर, गिन्ने गिनगेटिक डॉल्फिन, विभिन्न कछुए, उदबिलाव, लकड़बग्घा, गीदड़, गोहे, चिंकारा, जंगली सुअर, सावर, काला हिरन और विभिन्न स्थानीय प्रवासी पक्षी मिल जाएंगे। कैमूर वन्यजीव विहार मिर्जापुर सोनभद्र की विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं में पाँच सौ एक वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ बयासी में। कृष्ण मृग, सांबर, चीतल, चिंकारा, चौ सिंगा, नीलगाय, भालू, तेंदुआ, वन विलाप, कराकल, बिल्लू, विभिन्न स्थानीय प्रवासी पक्षी देखने को मिल जाएंगे। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार मेरठपुर, गाजियाबाद, बिजनौर, ज्योतिबा फूले नगर, ये आप देखें दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी। बारहसिंगा, साबर, चीतल, नीलगाय, भेड़िया, तेंदुआ, लकड़बग्घा, जंगली सुअर, वन बिलाव, विभिन्न पक्षी आदि देखने को मिलेंगे यहाँ। सोहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य ये आप देखेंगे बलरामपुर, श्रावस्ती, गोंडा में चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी। तेंदुआ, बाघ, देसी भालू, चीतल, वनबिलाव, जंगली सुअर, विभिन्न पक्षी यहाँ देखने को मिलेंगे। कछुआ वन्यजीव विहार रामनगर वाराणसी में सात वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। विभिन्न कछुए, गंगे, डॉल्फिन, जलचर, विभिन्न पक्षी यहाँ देखने को मिल जाएंगे। नवाबगंज नवाबगंज वन्यजीव विहार उन्नाव दो दशमलव पच्चीस वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। गीदड़, बंदर, नेवला, खरगोश, विभिन्न प्रवासी स्थानीय पक्षी। समसपुर वन्यजीव विहार ये रायबरेली में आठ वर्ग किलोमीटर उन्नीस सौ सतासी में। गीदड़, नेवला, खरगोश, विभिन्न प्रवासी स्थानीय पक्षी। लाख लाख बहोसी वन्यजीव विहार कन्नौज में अस्सी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी। गीदड़, नेवला, नीलगाय, फिशिंग कैट, बंदर, विभिन्न प्रवासी और स्थानीय पक्षी देखने को मिल जाएंगे।
सांडी वन्यजीव विहार हरदोई में देखने को मिल जाएगा, 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। देखिए याद रख सकते हैं तो एक बार आप लोग पढ़ लीजिए, और ज़्यादा मुझे लगता है कि याद रखने की जरूरत नहीं है कि गीदड़ नेवला नीलगाय कहाँ। बखीरा वन्यजीव विहार संत कबीर नगर में, हो सकता है कि ये पूछ ले इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका क्षेत्रफल कितना है, एक किस जिले में है। 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ आप देखेंगे गीदड़ नेवला नील गाय विभिन्न प्रवासी स्थानीय पक्षी। ओखला वन्यजीव विहार गाजियाबाद गौतम बुद्ध नगर में 4 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नब्बे, नौ सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर, नौ सौ नब्बे, माफ करिए, उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। सामान्य वन्यजीव विहार मैनपुरी में 5 वर्ग किलोमीटर में है, 1990 में इसकी स्थापना हुई थी। पार्वती अर्गा वन्यजीव विहार एक गोंडा में 11 वर्ग किलोमीटर में 1990 में। विजय सागर वन्यजीव विहार महोबा में 3 वर्ग किलोमीटर में 1990 में इसकी स्थापना हुई। पटना वन्यजीव विहार एटा में 1990 में इसकी स्थापना हुई, 1 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और सुर, सुरहाताल वन्यजीव विहार बलिया में 1990 में इसकी स्थापना हुई, 34 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। सूर सरोवर वन्यजीव विहार आगरा में 4 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, 1991 में इसकी स्थापना हुई। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ में 4.27 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, 2003 में इसकी स्थापना हुई। कानपुर प्राणी उद्यान कानपुर में 75 हेक्टर जनपद कानपुर शहर एलन फॉरेस्ट कानपुर में फैला हुआ है, 2 फरवरी 1974 में इसकी स्थापना हुई। लखनऊ ग्रामीण उद्यान लखनऊ में 28.14 हेक्टर में फैला हुआ है, 1921 में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये सब छोटी छोटी बातें हैं, याद रख सकते हैं आप लोग आराम से। अब समाचार पत्र पत्रिकाएं देख लेते हैं। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के विभिन्न नगरों से प्रकाशित होने वाले प्रमुख समाचार पत्र इस तरह से हैं। एक दैनिक समाचार पत्र हो गया प्रकाशन, विश्वमित्र कानपुर से, वीर भाव भारत कानपुर से, तरुण भारत लखनऊ से, स्वतंत्र भारत लखनऊ से, सन्मार्ग वाराणसी से, प्रयाग पत्रिका इलाहाबाद से, नवोदित कानपुर से, नवजीवन लखनऊ से, जय भारत कानपुर से, दैनिक जागरण कानपुर मेरठ झांसी आगरा से, गांडीव ए बनारसी से, बम बम कानपुर से, भारत इलाहाबाद से, अमर उजाला आगरा बरेली मेरठ मुरादाबाद कानपुर से, आज ये आप देखेंगे आज ए बनारसी कानपुर से, नॉर्दर्न इंडिया पत्रिका अंग्रेजी में इलाहाबाद से, डी एल ए ए आगरा से। साप्ताहिक समाचार पत्र ए इनका प्रकाशन स्थान हो गया। राष्ट्रमत कानपुर से, राष्ट्रभाषा संदेश इलाहाबाद से, आर्यमित्र लखनऊ से, प्रेम प्रचारक ए आगरा से, प्रभात अलीगढ़ से, नीरझीर कानपुर से, नया संसार मुजफ्फरनगर से, नया भारत लखनऊ से, कहाँ से? लखनऊ से, नागरिक कानपुर से, लोकपथ झांसी से, कुट्टज ए बलिया से, जनयुग लखनऊ से। पाक्षिक ए समाचार पत्र पत्रिकाएं कानपुर टाइम्स कानपुर से, नया युवक लखनऊ से, निर्माण ए मैनपुरी से, पिलंगर ए गाजियाबाद से, उत्तर प्रदेश पंचायती राज लखनऊ से, विकास विकास मार्ग बस्ती से, ए मासिक पत्र पत्रिकाएं अटल तपस्वी लखनऊ से, तरुण अरुण मुरादाबाद से, आरोग्य गोरखपुर से, आपका स्वास्थ्य बनारस से, अमिता लखनऊ से, अखंड ज्योति मथुरा से, अज्ञान लखनऊ से, अध्यात्म इलाहाबाद से, गांव की ओर गोरखपुर से, बाल सखा इलाहाबाद से, भारतीय शिक्षा कानपुर से, बुनियादी शिक्षक लखनऊ से, और धरती माँ गाजियाबाद से, एकांत ए बरेली से, ग्राम उत्थान उरई से, ग्राम उद्योग कानपुर से। कहाँ से? कानपुर से।
ज्ञान भारती लखनऊ से, जीवन शिक्षा बनारसी से, कहानी इलाहाबाद से, कहानीकार बनारस से, कल्याण गोरखपुर से, मध्यम माध्यम इलाहाबाद से, मनमोहन इलाहाबाद से, मनोहर कहानियाँ इलाहाबाद से, मनोरमा इलाहाबाद से, माया इलाहाबाद से, मार्तंड मेरठ से, नई सलीम वे बनारस से, पंचदूत एटा से, पंचायती कानून इलाहाबाद से, प्राकृतिक जीवन लखनऊ से, प्रतियोगिता दर्पण आगरा से, और आप लोग पढ़ते भी होंगे। सक्सेस मिरर स्वदेशी बीमा बीमा नगर ए आगरा से, परमार्थ शाहजहांपुर से, राजा बेटा बनारस से, रंग इलाहाबाद से, रानी बिटिया बनारस से, राष्ट्रधर्म लखनऊ से, रसवंती लखनऊ से, साधन मथुरा से, साधन मथुरा से, सहकारिता लखनऊ से, साहित्य लोक आगरा से, साहित्य संदेश आगरा से, संगीत हाथरस से, सरस्वती इलाहाबाद से, साथी इलाहाबाद से, साकंबरी सहारनपुर से, शक्तिमा गाजियाबाद से, शिक्षक बंधु अलीगढ़ से, शिक्षा जगत बनारस से, श्रम जीवी कानपुर से, त्रिक त्रिपथगा लखनऊ से, उद्योग कानपुर से, उद्योग विकास कानपुर से, उर्दू साहित्य इलाहाबाद से, उर्दू साहित्य इलाहाबाद से, उत्कर्ष लखनऊ से, उत्तर प्रदेश पंचायती राज लखनऊ से, विज्ञान लोक आगरा से, विकास सीतापुर से, विकास दूत शाहजहांपुर से, योजना मुरादाबाद से, युवक आगरा से, शिक्षक अंग्रेजी हिंद बनारसी से। प्रमुख साहित्यकार उनकी कृतियां देख लीजिए। एक साहित्यकार हो गए, साहित्य हो गए उनके कबीरदास, साखी, शबद, रमैनी, सूरदास आप देखेंगे, सूरसागर साहित्य लहरी, मुंशी प्रेमचंद, गबन, गोदान, सेवा सदन, भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारत दुर्दशा, मुद्रा राक्षस, प्रेम तरंग, चंदावली, कश्मीर कुसुम, देवकीनंदन खत्री, चंद्रकांतरा, मैथिली शरण गुप्त, साकेत यशोधरा, भारत भारती, जयद्रथवध और द्वापर, इन्हें राष्ट्रकवि की उपाधि दी गई थी, आप सभी जानते हैं। मलिक मोहम्मद जायसी, इनकी रचनाएं अगर आप देखें तो पद्मावत है, अखरावट है, आखिरी सलाम है, और सुमित्रा महा सुमित्रा नंदन पंत, युगांतर, वीणा, ग्रंथि, उत्तरा, पल्लव, ग्राम्या, इन्हें अपनी अधिकांश रचनाओं में प्रकृति चित्रण किया है इन्होंने। जयशंकर प्रसाद, कामायनी, कंकाल, इरावती, तितली, ध्रुव स्वामिनी, हरि हरिवंश राय बच्चन, मधुशाला, मधुबाला, निशा निमंत्रण। फिर आप लोग जनजातियों के बारे में देख लीजिए। उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली प्रमुख जनजातियां गोंड, बुक्सा, थारू, राजी, जौनसारी, खरवार, महिगिरी प्रमुख हैं। और गोंड समूह उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है और जनजाति समूह है। इसके बाद खरवार का नंबर आता है, वह थारू समूह का स्थान है। उत्तर प्रदेश के जालौन और फैजाबाद जिलों में एक भी जनजाति नहीं पाई जाती। कहाँ? जालौन और फैजाबाद जिले में। और वैसे भी यहाँ अनुसूचित जनजाति के लोग यहाँ कम ही देखने को मिलेंगे जनसंख्या। ये जनजाति हो गए, इनके जनपद हो गए। गोंड, घोरिया, घोरिया, नायक, ओझा, पथारी, राजगोंड। ये महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, बस्ती, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, मिर्जापुर, सोनभद्र में आपको देखने को मिलेंगे। खरवार, खैरवार, ये देवरिया, बलिया, गाजीपुर और बनारसी और सोनभद्र में आपको देखने को मिलेंगे। सहरिया ललितपुर में, पर परहिया ये आप देखेंगे सोनभद्र में, बेगा सोनभद्र में, पंखा पानिका ये सोनभद्र और मिर्जापुर में, अगरिया सोनभद्र में, पटारी ये सोनभद्र, चेरो ये सोनभद्र वाराणसी, भुइया भुइया ये सोनभद्र में आपको देखने को मिलेगा। और 2000 अगर हम लोग 11 की जनगणना देखें, अभी तक तो आप देख रहे हैं कि 2011 के हिसाब से हम लोग आंकड़े देख रहे हैं, जब तक 2021 के आंकड़े नहीं आ जाते हैं तब तक इन्हीं आंकड़ों को आप लोगों को याद रखना होगा। तो इसमें ये जिला हो गए और जनजाति जनसंख्या हो गई, और 2001 के हिसाब से और 2000 जनगणना 2011 के हिसाब से। सहारनपुर में तीन सौ सड़सठ थे, ये 980 पहुंच गई है। मुजफ्फरनगर में ये अड़सठ सी तीन सौ सत्रह हो गई है। तो मुझे लगता है कि इन सभी के बारे में अगर याद रखने की बजाय कुछ को आप लोग याद रखें, जैसे गाजियाबाद में एक सौ नवासी से ये उनतालीस सौ आप देखें अड़सठ हो गई, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आगरा में आप देखें 215 थी, 7255 हो गई, ये आपकी 2000 कब 2011 की जनगणना के हिसाब से। ललितपुर में आप देखिए सबसे ज़्यादा एक सौ उनहत्तर थी, अब आपकी सात हज़ार इकहत्तर हज़ार दस हो गई। और आप देखेंगे सोनभद्र एक सौ उनचास, आप देखेंगे तीन लाख पचासी हज़ार अठारह हो गई, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, क्या याद रखिएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। चंदौली है, इसमें आप देखें इकतालीस हज़ार सात सौ पच्चीस। और बलिया में आप देखिए एक लाख दस हज़ार एक सौ उन्नीस, जनसंख्या बड़ी है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, या याद रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। इन जिलों में जनसंख्या जाती नहीं है, ठीक है। और आप देखेंगे शामली, हापुड़, संभल और अमेठी जिलों के आंकड़ों शासन द्वारा उपलब्ध नहीं कराए गए। खैर छोड़िए इन्हें आप लोग, ये मुझे लगता है कि ज़्यादा आप लोगों को ध्यान देना नहीं है। उत्तर प्रदेश राज्य स्तरीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जातियों की सूची है ये। अगरिया, बधेग, बांदी, बादी, ए बहेलिया, बैगा, बेसबार, बजनिया, बाजगी, बलहार, बलाई, वाल्मीकि, बंगाली, ये आप देखेंगे कि बंगाली, ए बनमानुस, बांसफोर, बरवार, बसोर, बावरिया, बेलदार, ए गोंड, गोवाल, हावरा, हरी, हैला, कलावाज, कंजर, कपारिया, करवल, खैरा, ये हर खरवार, बैनवासी को छोड़कर खटीक, खोरोट। ये आप देखिए मध्य प्रदेश की जन क्या है अनुसूचित जातियों की सूची है। और आप देखते हैं कि काफ़ी जनसंख्या है यहाँ, यहाँ अनुसूचित जाति की। तो खरीट हो, खरीटीक हो गया, खोरोट, कोल, कोरबा, लालबैगी, मझियार, बेरिया, भंतु, भुइया, भुइयार, बोरिया, घसिया, घुसिया, झोसिया, जाटो, चेरो, दबगर, दागर, धनुक, धरकार, धोबी, डोम, डोमर। ये आप देखेंगे मजहबी, मुसहर, नट, पंखा, पहरिया, पासी, तरमाली, पटारी, रावत, सहारिया, सनोरिया, सासिया, शिल्पकार, तुरेहा, दुसाद, घरामी।
ठीक है, तो ये भी याद रखिए। उत्तर प्रदेश राज्य स्तरीय अनुसूचित जनजातियों की सूची भोटिया, बुक्सा, जौनसारी, राजी, थारू। चलिए अब मे, मेले, गीत और उत्सव देख लीजिए, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। और आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में कुल दो हज़ार दो सौ बासठ मेलों का आयोजन किया जाता है और सर्वाधिक मेले आप देखेंगे मथुरा में, कानपुर, हमीरपुर, झांसी, आगरा में देखने को मिलेंगे। प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के पर्यटन विभाग द्वारा आगरा, लखनऊ और वाराणसी में उत्सव मनाए जाते हैं। क्या उत्सव मनाए जाते हैं? और इसमें आप लोग देखेंगे हिंदू एक हिंदू मुस्लिम एकता की दृष्टि से आगरा में सोलह कुल का आयोजन किया जाता है। एक पूछा जा सकता है कहाँ? आगरा में। उत्तर प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा मेला कुंभ मेला प्रयाग में लगता है। और उत्तर प्रदेश में सबसे कम मेले पीलीभीत जिले में लगते हैं। कहाँ? पीलीभीत में। और उत्तर प्रदेश के विभिन्न नगरों में आयोजित किए जाने वाले मेले माघ मेला इलाहाबाद, दादरी मेला बलिया, राम बारात आगरा, रामनवमी मेला अयोध्या, ताज महोत्सव ए आगरा, नवरात्रि मेला विंध्याचल मिर्जापुर में, कुंभ का मेला प्रतिवर्ष में आप देखते हैं कि बारह वर्ष में एक बार प्रयाग में लगता है इलाहाबाद में, प्रयागराज में। अर्धकुंभी प्रयागराज के कुंभ के छह वर्ष उपरांत प्रति बारह वर्ष में हरिद्वार में लगता है। एक बात और बता दूं, मतलब कहने का मतलब कि अर्धवार्षिक भी तो होता है, बारह का आधा कर दीजिए आप लोग। बटेश्वर, बटेश्वर आगरा जिला में प्रतिवर्ष। गढ़मुक्तेश्वर एक गढ़ गंगा का मेला प्रतिवर्ष। नौचंदी ये मेरठ में प्रतिवर्ष नौचंदी मेला लगता है आपका। दशहरा ये आगरा मथुरा वैसे यह सर्वत्र मनाया जाता है। लट्ठामार होली नंदगांव के निकट बरसाना मथुरा में प्रतिवर्ष होली पर। वल वल सुंदरी देवी अनूपपुर अनूप शहर में, कंपिल एक बांदा में, देवी पाटन गोंडा में, श्रावणी व जन्माष्टमी ए मथुरा में, नवरात्रि मेला आगरा में, कैलाश मेला आगरा सावन के तीसरे सोमवार को प्रतिवर्ष, गणगौर मेला आगरा में और हरि हरिदास जयंती वृंदावन में प्रतिवर्ष, देव मेला बाराबंकी में, मकनपुर मेला एक कानपुर देहात में, सैयद सालार बहराइच में, ढाई घाट शाहजहांपुर में, अयोध्या फैजाबाद में, नीमे सारार निमिसारन एक सीतापुर में और गोला गोरखपुरनाथ एक खीरी में। कहाँ? खीरी में। तो ये भी याद रखिए। उत्सव देख लीजिए, हिंदुओं द्वारा होली, दीपावली, रक्षाबंधन, नवरात्रि, हनुमान जयंती, करवा चौथ, गणेश चतुर्थी, गुरु पूर्णिमा, रामनवमी, अनंत चतुर्दशी, नागपंचमी, गोवर्धन पूजा, बसंत पंचमी, मकर संक्रांति, शिवरात्रि आदि उत्सव मनाते हैं। उत्तर प्रदेश में होली पर्व के अवसर पर लठमार होली का आयोजन बरसाना में किया जाता है। अयोध्या परिक्रमा का आयोजन राम जन्मभूमि जन्मभूमि अयोध्या में किया जाता है। सिख धर्म के अनुयायी गुरु नानक जयंती, गुरु गोविंद सिंह जयंती और लोहड़ी आप देखते हैं मनाते हैं। बौद्ध धर्म के अनुयायी बुद्ध पूर्णिमा मनाते हैं। जैन धर्म के अनुयायी महावीर जयंती मनाते हैं। मुस्लिम धर्म के लोग ईद उल फितर, ईद उल जुहा, मुहर्रम, रमजान, बराफ बराफात और सब ये बारात मनाते हैं। ईसाई धर्म के लोग क्रिसमस, गुड फ्राइडे, ईस्टर और नववर्ष मनाते हैं। उत्तर प्रदेश में गाए जाने वाले प्रमुख गीत देख लीजिए, आला, रसिया, कजरी, ढोला, बिरहा, चैती, पूरन भगत, भरथरी एक होली गीत गाए जाते हैं और आपके क्षेत्र में भी गाए जाते होंगे। ये संग्रहालय और अकादमियाँ हो गई, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग।
संग्रहालय सांस्कृतिक संपदा और ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक धरों को धरोहरों को सुरक्षित एवं संरक्षित रखने का वह केंद्र है जहां प्राचीन कलाकृतियों को संग्रहित किया गया है। और 31 अगस्त 2002 में उत्तर प्रदेश संग्रहालय निदेशालय के रूप में स्वतंत्र निदेशालय की स्थापना की गई। इससे पूर्व समस्त संग्रहालय संस्कृत निदेशालय उत्तर प्रदेश द्वारा संचालित होते हैं। और उत्तर प्रदेश में लगभग 70 संग्रहालय हैं। इनमें से राजकीय संग्रहालय लखनऊ प्रदेश का सबसे बड़ा संग्रहालय है। इसकी स्थापना अठारह में की गई थी। और राजकीय संग्रहालय लखनऊ देखें तो इसकी स्थापना अठारह में की गई थी, एक बहुत पुराना है। इस संग्रहालय में संकलन में लगभग एक लाख से अधिक कलाकृतियां आपको देखने को मिलेगी। और राजकीय संग्रहालय मथुरा, इसकी स्थापना अठारह सौ चौहत्तर में की गई थी। उन्नीस सौ बारह में सरकार ने इसे अपने अधिकार अधिकार में ले लिया था। यह एक पुरातत्व संग्रहालय है, इसमें पाँच हजार पुरातत्व वस्तुओं का संग्रह है। इस संग्रहालय को कुषाणकालीन कला का सर्वोत्तम संग्रह माना जाता है। तो ये भी छोटी बातें हैं, आप लोग याद रख सकते हैं। राजकीय संग्रहालय झांसी, इस संग्रहालय की स्थापना उत्तर प्रदेश संस्कृत विभाग द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में झांसी में की गई थी। झांसी भी एक जिला है। अंतर्राष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय अयोध्या फैजाबाद में, इस संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में अयोध्या में की गई थी। इस संग्रहालय में रामकथा विषयक चित्रों, मूर्तियों, अयोध्या परिच्छेद के पुरावशेषों व दुर्लभ सांस्कृतिक संपदा आदि का संग्रह है। राजकीय बौद्ध संग्रहालय गोरखपुर, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी। इस संग्रहालय में बौद्ध धर्म से संबंधित विभिन्न पक्षों का प्रदर्शन, संरक्षण और प्रचार प्रसार के उद्देश्य से स्थापित किया गया है। और आप देखेंगे लोक कला संग्रहालय लखनऊ, इस संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। यह संग्रहालय प्रदेश में पिछले समस्त लोक कलाओं का प्रदर्शन, संरक्षण एवं प्रचार प्रसार के उद्देश्य से किया गया है। जनपदीय संग्रहालय सुल्तानपुर, इस संग, इस संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। यह संग्रहालय जनपद से प्राप्त पुरा संपदाओं के संरक्षण हेतु स्थापित किया गया। राजकीय संग, राजकीय बौद्ध संग्रहालय कुशीनगर में, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी उत्तर प्रदेश संस्कृत विभाग द्वारा। यह संग्रहालय में बौद्ध धर्म से संबंधित संग्रहित वस्तुएं, मूर्तियां देखने को मिलेगी। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कन्नौज में, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी और यह संग्रहालय मोखरी, वर्धन एवं पितिहार कलाओं को सुरक्षित और संरक्षित रखने के उद्देश्य से स्थापित किया गया। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय मेरठ, यह संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। इस संग्रहालय में भारत के स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन से संबंधित प्राप्त तत्कालीन पिछले अस्त्र शस्त्र संग्रहित हैं। राजकीय जैन राजकीय जैन संग्रहालय मथुरा, इस संग्रहालय की स्थापना सन 2003 में की गई थी और जैन कलाकृतियों का सबसे प्राचीनतम केंद्र होने के कारण जैन कलाकृतियों को प्रदर्शित, संरक्षित व प्रचार प्रसार हेतु स्थापित किया गया है। अंबेडकर संग्रहालय और पुस्तकालय रामपुर, इस संग्रहालय की स्थापना सन 2004 में की गई थी। इस संग्रहालय को स्थापित करने का उद्देश्य भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अंबेडकर के संबंधित सभी प्रकार की सामग्रियों को संग्रहित किया गया। राजकीय बौद्ध संग्रहालय पिपर हवा ये सिद्धार्थनगर में देखने को मिलेगा। बौद्ध धर्म का प्राचीनतम केंद्र होने के कारण बौद्ध धर्म से संबंधित कलाकृतियों के प्रदर्शन हेतु इस संग्रहालय की स्थापना की गई है। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय फर्रुखाबाद, यह संग्रहालय निर्माणाधीन है। यह संग्रहालय प्राचीन बौद्ध पुरा स्थल कौम्पिल संगिसा से प्राप्त प्राचीन कलाकृतियों और पुरा अवशेषों के संकलन और संवर्धन हेतु स्थापित किया गया। कुछ अन्य संग्रहालय हैं। इस संग्रहालय इस संग्रहालय में तीसरी शताब्दी पूर्व बारहवीं शताब्दी तक पुरातन वस्तुएं रखी गई हैं। इस संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में मोतीलाल नेहरू ट्रस्ट द्वारा की गई थी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में की गई थी। इस संग्रहालय की स्थापना काशी हिंदू विश्वविद्यालय की जी राय राय कृष्ण निजी के संग्रहालय से की गई है और इस संग्रहालय में मोहरें, सिक्के, मनके, मैदापात, पांडुलिपियाँ आदि रखी गई हैं। अकादमियाँ देख लीजिए। ये भारत भातखंडे संगीत संस्थान सम विश्वविद्यालय लखनऊ में शास्त्रीय संगीत की विभिन्न विधाओं में अपनी शिक्षण पद्धति एवं विशिष्ट पाठ्यक्रम के लिए, किसके लिए? पाठ्यक्रम के लिए सुविख्यात इस महाविद्यालय की स्थापना 1926 में मैरिस कॉलेज के नाम से हुई। बाद में मैरिस कॉलेज का नाम बदलकर भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय कर दिया गया और 26 मार्च 1966 को इस सरकार ने अपने अधिपत्य में ले लिया और 24 अक्टूबर सन 2000 को इसे विश्वविद्यालय घोषित कर दे कर देश में इस संस्थान को संगीत शिक्षा के क्षेत्र में अपनी पहली तरह का पहला विश्वविद्यालय होने का गौरव प्राप्त हुआ है। राज्य कला अकादमी उत्तर प्रदेश, इसकी स्थापना आप देखेंगे 8 फरवरी उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। उत्तर प्रदेश शासन के संस्कृति विभाग की पूर्णता वित्त पोषित स्वायत्त शासी इकाई के रूप में हुई है। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी लखनऊ, इसकी स्थापना 13 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। इस अकादमी में पिछले पिछले 50 वर्षों से संगीत, नृत्य, नाटक, लोक संगीत, लोक नाटक की परंपराओं के प्रचार प्रसार, संवर्धन, परिरक्षण का महत्वपूर्ण कार्य कर रही है। भारतेंदु नाट्य अकादमी लखनऊ, इसकी स्थापना 1975 में हुई। इस संस्था में नाट्यकला के विभिन्न पक्षों, अभिनय, निर्देशन और रंग तकनीक आदि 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 गहन गहन प्रशिक्षण देकर दो वर्ष का डिप्लोमा सर्टिफिकेट दिया जाता है। जनजातीय लोक कला संस्कृति संस्थान ये लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश के जनजातीय एवं लोक संस्कृति संरक्षण के संरक्षण, संवर्धन और प्रदर्शन हेतु जनजातीय लोक कला संस्कृति की संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। इस संस्थान द्वारा लोक संस्कृति की लुप्त होती विधाओं को मंच प्रदान करना है। और राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ, राष्ट्रीय कथक संस्थान की स्थापना संस्कृत विभाग के अंतर्गत स्वायत्तशासी संस्थान के रूप में उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में की गई और संस्थान का उद्देश्य राष्ट्रीय स्तर पर कथक के विविध घरानों की परंपराओं का अभिलेखीकरण, कथक नृत्य का संवर्धन और कथक संग्रहालय की स्थापना है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख संगीतज्ञ देख लीजिए, तबला वादक पंडित राम सहाय कंठे महाराज, किशन महाराज, पंडित समता प्रसाद और गुदई महाराज और शरद महाराज, पंडित रामजी रामजी मिश्र, सितार वादक में पंडित रविशंकर, बांसुरी वादक में पंडित हरिप्रसाद चौरसिया, सहनाई वादक में आप देखें उस्ताद बिस्मिल्लाह खां।
और आप देखेंगे वायलिन वादक में पंडित ओंकार नाथ ठाकुर, डॉक्टर एन राजा राजम राजम और सारंगी वादक में पंडित गोपाल जी मिश्र, पखावज वादक में कुदरू सिंह। फिर आप देखेंगे चित्रकला विषयक तथ्य, उत्तर प्रदेश में चित्रकला के विकास में कला एवं शिल्प महाविद्यालय लखनऊ का महत्वपूर्ण स्थान है। इसकी स्थापना 1911 में की गई थी। 1973 में कला एवं शिल्प महाविद्यालय लखनऊ को लखनऊ विश्वविद्यालय को कला संकाय के रूप में मान्यता दी गई। 1920 में बनारसी में स्थापित भारत कला परिषद का भी प्रदेश में चित्रकला के विकास में महत्वपूर्ण योगदान है। नगर निगम आर्ट गैलरी की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई, यह लखनऊ में देखने को मिलेगा। ललित कला अकादमी लखनऊ की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई थी और सन उन्नीस सौ छिहत्तर में वाराणसी में वर्किंग आर्टिस्ट ऑफ वाराणसी की स्थापना की गई। भारत भवन, भारत कला भवन काशी विश्वविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में है। इसकी स्थापना आप देखेंगे 1950 में की गई थी। भारत कला भवन देश में चित्रकारी के विशालतम संग्रहालयों में से एक है। रमेश चंद्र साथी, नित्यानंद और चमन सिंह चमन और सुरेंद्र सुरेंद्र बहादुर इत्यादि प्रदेश के अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त चित्रकार हैं। प्रदेश के अनेक विश्वविद्यालयों में चित्रकला में स्नातक पाठ्यक्रम से लेकर शोध उपाधि तक की व्यवस्था की गई। इनमें काशी हिंदू विश्वविद्यालय, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, इलाहाबाद, आगरा, कानपुर, दयालबाग, मेरठ, बरेली और गोरखपुर विश्वविद्यालय के नाम प्रमुख हैं। और प्रदेश में कला और संस्कृति के संरक्षण और प्रोत्साहन के लिए संस्कृति शिक्षा विभाग परिषद का गठन किया गया है। प्रदेश की प्रमुख चित्रकला शैलियाँ एक कंदरा शैली अथवा मिर्जापुर शैली। मिर्जापुर की गुफाओं के चित्रों को प्रागैतिहासिक शैली के में पृष्ठभूमि के अभाव में ही भाव तथा घटनाओं को रेखाओं के माध्यम से चित्रित किया गया है। मथुरा अथवा ब्रज शैली, इस शैली में समृद्ध पृष्ठभूमि पर प्रेम, प्रकृति, भावनात्मक अभिव्यक्ति को जीवंतता प्रदान की जाती है। बुंदेली शैली चित्रकला में चित्र में रिक्त स्थान को भरने हेतु चित्रांकित पृष्ठभूमि पर चित्रित चित्रों में एक गहराई का आभास कराया जाता है। आगरा अथवा मुगल शैली, मुगल शैली, इस शैली के अंतर्गत शैली के अंतर्गत प्रारंभिक चित्रों में एक और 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 के दृश्य अथवा छवि को चित्रित किया जाता है और भाव तत्पश्चात भावनाओं, व्यक्तियों, सौंदर्य सौंदर्य तथा युद्ध एवं शिकार आदि के चित्रों में कार्रवाई को प्रमुखता दी जाती है। मिश्रित शैली, इस शैली के चित्रों में पुरातन एवं आधुनिकता आधुनिकतम शैली के मिश्रित रूप में चित्रकारी की, की जाती है। फिर आप देखेंगे लोकगीत, भारत उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश में हिंदी और उसकी सहायक भाषाओं में लोकगीतों के गायन की परंपरा है। प्रदेश के अंतर्गत लोकगीत बिरहा, चेता, रसिया, कजरी, आहला, ढोला, भरथरी और आप देखेंगे कि आपका पूरन भगत आदि। बिरहा की बात करें तो ये पूर्वांचल की प्रसिद्ध लोक गायन परंपरा है, जिसमें गायक द्वारा भोजपुरी भाषा में स्थानीय क्षेत्र में घटी किसी घटना का वृतांत गीत रूप में गाया जाता है। इसमें अधिकांशतः वीर रस के गीत गाए जाते हैं। इसमें गायक लोक वाद्य के रूप में करताल की प्रमुखता से उपयोग करता है। आला यह बुंदेलखंड के क्षेत्र की प्रसिद्ध वीर रस कथा आला की लयबद्ध गायन की प्रसिद्धि शैली है। इस वीर रस इस वीर रस कथा में महोबा की वीर भाइयों आला उदल की वीरता का वर्णन किया जाता है। और मुझे लगता है कि इनके बारे में तो आप लोगों ने पढ़ा होगा आला उदल के बारे में। बुंदेलखंड में आला आप लोग सुनते भी होंगे। चैता यह एक प्रकार का ऋतु गीत है जिसे फाल्गुन पूर्णिमा के से चैत पूर्णिमा के दौरान गाया जाता है। इन गीतों में प्रेम की अनुभूति का व्यक्त होता व्यक्त की, किया जाता है। रसिया यह ब्रजभूमि की प्रसिद्ध लोक गायन परंपरा है जिसमें भगवान कृष्ण श्री कृष्ण की उपासना में विभिन्न तरीकों से की जाती है। इन गीतों में आध्यात्मिक और भौतिक भक्ति भावों में को प्रदर्शित किया जाता है। कजरी यह सावन के महीने में गाया जाने वाला मधुर लोकगीत है जिसमें मुख्यतः महिलाओं द्वारा गाया जाता है। प्रमुख लोक नृत्य देख लीजिए, नौटंकी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रचलित है लोक नृत्य नौटंकी। और नौटंकी आप लोगों ने और सुना होगा, आप लोग जब कहते हैं ना किसी से बड़ा नौटंकी कर रहे हो तो वो भी आप सोच लीजिए उसी जैसा ही एक तरह से आप समझिए, जिसका मूल स्वरूप विधि नाटक का है। इसमें हाथ हाथ रसी और कानपुरी नाट्य शैलियां द्वारा संवाद गायन लोक नृत्य के माध्यम से लोक कथाओं का प्रदर्शन किया जाता है। और आप देखेंगे धोबिया राग, यह धोबी जाति का नृत्य है और जिसमें एक नर्तक धोबी दूसरा नर्तक उसका गधा बनता है। धोबिया नाच, इसमें कच्ची घोड़ी पर सवार होकर एक नर्तक अन्य नर्तक के मध्य विलक्षण मुद्राएं प्रदर्शित करते हुए नृत्य करता है, जिसका आयोजन मांगलिक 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 अवसरों पर किया जाता है। धुरिया समाज, इसके तहत बुंदेलखंड क्षेत्र की कुम्हार जाति के नर्तक पुरुषों द्वारा स्त्री रूप धारण करके महिला भावभंगिमाओं को प्रदर्शित करते हुए गान नृत्य प्रस्तुत किया जाता है। पाई पंडा या पाई डंडा, ये आप देखेंगे गुजरात के डांडिया रास नृत्य के समान ही बुंदेलखंड के अहीर जाति के लोगों द्वारा सामूहिक रूप से पाई डंडा नृत्य किया जाता है। दीपावली, यह दीपावली के शुभ अवसर पर बुंदेलखंड के अहीर जाति नर्तकों द्वारा किया जाने वाला खेल जैसा ही नृत्य है। ख्याल यह नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र में पुत्र जन्म के अवसर पर किया जाता है। इसके तहत नर्तक अपनी ऊपर रंग बिरंगे कागजों और बांस के मंदिरों को रखकर बुंदेली गायन नृत्य करते हैं। आप सोचिए कि हमारी पुरानी संस्कृति में बहुत कुछ था, अब तो आप सभी जानते हैं कि ये सब खत्म होता जा रहा है। कथक नृत्य, यह नृत्य उत्तर प्रदेश की देन है और इस नृत्य शैली को अवध के अंतिम नवाब वाजिद वाजिद अली शाह ने प्रोत्साहन किया था। सौरा सेरा, यह नृत्य बुंदेलखंड के क्षेत्र में किसानों द्वारा फसल की कटाई के समय हर्षोल्लास प्रकट करने के लिए किया जाने वाला नृत्य है। और आप देखेंगे राई, यह बुंदेलखंड क्षेत्र में महिलाओं द्वारा किया जाने वाला एक प्रकार का मयूर नृत्य है और जिसे मुख्यतः कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर किया जाता है। नटवरी नटवरी ये पूर्वी उत्तर प्रदेश के अहीरों यादवों में प्रचलित यह नृत्य संगीत एवं नक्कारों की लय पर खेल मुद्राओं को प्रदर्शित करते हुए किया गया है। धीवर राग, धीवर अथवा अर्थात कहार जाति द्वारा किया जाने वाला यह गायन नृत्य मांगलिक अवसरों पर किया जाता है। कालाबाजी, काला काला कलाबाजी, अवध क्षेत्र में इस नृत्य में नर्तक कच्ची घोड़ी पर सवार होकर मोर बाजा विंड विंड बाजा लेकर काला कलाबाजी करते हुए नृत्य करते हैं। इस नृत्य में कलाबाजी की प्रमुखता होने के परिणाम स्वरूप इसमें कलाबाजी नाम दे दिएगा। पासी नाच युद्ध के अभिनय के रूप में अभिनीत यह नृत्य गीत पासी जाति द्वारा किया जाता है। इसमें सात पृथक मुद्राओं को एक गीत लय में प्रस्तुत किया जाता है। जोगनी, ये साधु वेशधारी स्त्री रूप पुरुष नर्तकी नर्तकों तथा साधु वेशधारी पुरुषों नर्तकों द्वारा सामूहिक रूप से किया जाने वाला यह नृत्य अवध क्षेत्र में रामनवमी के अवसर पर किया जाता है। और याद रहे, पहले इस नृत्य में स्त्रियां भी भाग लेती थी, लेकिन अब उनका अभिनय भी स्त्री रूप धारण करके पुरुषों द्वारा किया जा गया किया जाता है। चरकुला, यह नृत्य ब्रजभूमि के में रथ के पहिए पर अनेक घोड़ों को रखकर किया जाता है। इस ब्रज अनेक घड़ों को रखकर किया जाता है। इस, इसे ब्रजभूमि का घड़ा नृत्य भी कहा जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। देवी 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 पूजा के जाते समय के जाते समय एक नर्तक द्वारा देवी की भूमिका अभिनीत करते हुए किया जाने वाला यह नृत्य बुंदेलखंड क्षेत्र में कार्तिक बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रचलित कार्तिक गीत नृत्य में नर्तकों द्वारा श्री कृष्ण तथा गोपियों का रूप धारण करके नृत्य गायन के माध्यम से उनके संबंधों का वर्णन किया जाता है। चलिए अब उत्तर प्रदेश की राजनीतिक व्यवस्था को देख लीजिए, शासन व्यवस्था को देख लीजिए। सबसे पहले आप देखते हैं ऊपर राज्यपाल होता है, लेकिन आप सभी को मालूम होता है जिस तरह से राष्ट्रपति देखते हैं ना केंद्र में, उसी तरह से आप लोग राज्यपाल समझ लीजिए। और वास्तविक शक्तियां मुख्यमंत्री के पास होती हैं। और इसमें एक कारण भी है इसका, आप सभी जानते हैं कि देखिए मुख्यमंत्री और उसके मंत्रियों उसके विधायकों को जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। अगर उन्होंने काम नहीं किया, आप देखिए जनता ने उन्हें स्वीकार नहीं किया तो अगली बार चुनाव में वोट नहीं देंगे, हार का सामना करना पड़ेगा। लेकिन राज्यपाल की नियुक्ति होती है, राज्यपाल अगर काम नहीं कर रहा है तो कौन सा उसे आप देखिए कि जनता के सामने वोट मांगने जाना है। तो इसलिए आप देखिए मुख्य शक्तियां मुख्यमंत्री में रहती हैं। कैबिनेट मंत्री नीचे, राज्य मंत्री, प्रमुख सचिव, विशेष सचिव और संयुक्त सचिव, उप सचिव, अनुभाग सचिव, अनुभाग अधिकारी, इस तरह से रहता है। उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल आप सभी जानती हैं सरोजिनी नायडू थी। इस नाम को याद रखिए, उत्तर प्रदेश की ही नहीं पूरे भारत में किसी राज्य की पहली महिला राज्यपाल श्रीमती सरोजिनी नायडू जी रही हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन कई परीक्षाओं में पूछा है। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत रहे हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष राजर्षि पुरुषोत्तम टंडन दास टंडन रहे हैं। और इकाइयों की बात करें तो आप देखेंगे मंडल 18, जिले 75 हैं, न्यायिक जिले बहत्तर हैं, तहसीलें 313, ये बढ़ती रहती हैं। तो विकासखंड 822 हैं, आबाद ग्राम सत्तानवे हज़ार नौ सौ इकतालीस हैं। जब आप लोग पेपर देने जा रहे हो उस समय आप लोग करंट को पढ़ लिया करिएगा। राज्य में 18 संभागों में है। उत्तर प्रदेश में अब तक 10 बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है। अब आप देखिए अब कि जब व्यवस्था सही नहीं चल रही हो तो आप देखिए वहाँ राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है। संभाग प्रमुख को आयुक्त कहते हैं और आयुक्त के अंतर्गत कई जिलाधिकारी आते हैं। जिलों का प्रमुख जिलाधिकारी होता है। जिलाधिकारी की सहायता के लिए कई अतिरिक्त जिलाधिकारी होते हैं। इसका वर्गीकरण इस तरह से आप लोग देख सकते हैं।
कि आयुक्त होता है, जिलाधिकारी जिसे डीएम कहते हैं, आप लोग ये चाहत भी रखते होंगे। अतिरिक्त जिलाधिकारी एडीएम होता है, तहसील स्तर पर उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, कानूनगो, खंड ब्लॉक स्तर पर खंड विकास अधिकारी बीडीओ, सहायक विकास अधिकारी एडीओ, गांव स्तर पर लेखपाल। ये सब आप लोग मुझे लगता है कि आप लोग जानते हैं क्योंकि आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। पुलिस व्यवस्था में देखें तो पुलिस गृह मंत्रालय के अधीन होती है। पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होता है। पुलिस का वर्गीकरण इसमें डीजीपी आप देखें महानिदेशक पुलिस, फिर उसके नीचे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आईजी होते हैं, उप महानिरीक्षक डीआईजी, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक या पुलिस अधीक्षक डीएसएसपी या एसपी, उप पुलिस अधीक्षक डीएसपी। ये सब आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको मिलेंगे। प्रभारी प्रभारी निरीक्षक, इंस्पेक्टर, उप निरीक्षक, सब इंस्पेक्टर, सिपाही नीचे आप देखने को मिलेगी आपकी। और शासन व्यवस्था की बात करें तो उत्तर प्रदेश में शासन की संसदीय शासन प्रणाली जो तीन प्रकार, कार्यपालिका, व्यवस्था व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, यही आप लोग केंद्र में भी देखते हैं और हर राज्य में आपको देखने को मिल जाएगी। कार्यपालिका राज्य राज्याध्यक्ष राज्यपाल होता है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। सामान्यतः राज्यपाल का कार्यकाल पाँच साल का रहता है, किंतु वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर, प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर रहता है। जब तक राष्ट्रपति साहब का प्रसाद मिल रहा है तब तक आप लोग रहिए इस पद पर। राज्यपाल केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपतियों को जोड़ छोड़कर राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की नियुक्ति करता है। केंद्रीय विश्वविद्यालयों को छोड़कर राज्य के सभी विश्वविद्यालयों का कुलपति कुलाधिपति भी होता है। और यह राज्य राज्य कार्यपालिका की संपूर्ण शक्ति राज्यपाल में निहित होती है। और श्रीमती सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल थी, आपको बता चुका हूँ। देखिए मुझे लगता है कि आप लोग नाम डेट मुझे नहीं लगता है कि ये समय देगा पूछेगा आपसे, और अगर आपको लगता है कि ये पूछेगा तो आप लोग याद रख सकते हैं, आज के पास मेमोरी है कि सब कुछ याद। श्रीमती सरोजिनी नायडू पहली होती हैं। फिर आप देखेंगे विधु भूषक मलिक एक कार्यवाहक राज्यपाल बने, हॉ हॉरमसजी ए फेरोंसो मोदी ये तीसरे, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, फिर उसके बाद वाराह वराहगिरी वेंकटगिरी, फिर उसके बाद डॉक्टर बी रामकृष्ण राव, विश्वनाथ दास, फिर उसके बाद डॉक्टर बेजवाड़ा गोपाल रेड्डी, फिर शशिकांत वर्मा कार्यवाहक थे, अकबर अली खान, फिर डॉक्टर मारी चिन्ना रेड्डी, फिर आप देखें गणपत राव देवजी तापसे, चंद्रशेखर प्रसाद नारायण सिंह, मोहम्मद उस्मान आरिफ, बी सत्यनारायण रेड्डी, मोतीलाल बोरा, फिर आप देखेंगे मोहम्मद मोहम्मद सफ़ी कुरैशी एक कार्यवाहक थे, रोमेश भंडारी एक कार्यवाहक पूछा जा सकता है, मोहम्मद सफ़ी कुरैशी, सूरज भान, विष्णुकांत शास्त्री, सुदर्शन अग्रवाल, टीवी राजेश्वर, बी एल जोशी, राम नाईक, और आप सभी जानते हैं कि अभी कौन है, आनंदीबेन पटेल। और मुख्यमंत्रियों को देख लीजिए, पंडित गोविंद गोविंद वल्लभ पंत एक, अब देखेंगे एक अप्रैल से उन्नीस सौ सैंतालीस से रहे थे, चौबीस सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक, एक लंबे समय तक रहे। फिर डॉक्टर संपूर्णानंद, चंद्रभान गुप्त, श्रीमती सुचेता कृपलानी, याद रखिए मुख्यमंत्री थी उत्तर प्रदेश की पहली महिला, चंद्रभान गुप्त, चौधरी चरण सिंह। फिर आप देखेंगे राष्ट्रपति शासन लगा, राष्ट्रपति शासन की डेट आप लोग जरूर याद रखिएगा। चौधरी चरण सिंह के बाद राष्ट्रपति शासन लगता है 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 25 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक।
चंद्रभान गुप्ता आते हैं, चौधरी चरण सिंह आते हैं। फिर चौधरी चरण सिंह के बाद आप देखें राष्ट्रपति शासन लग जाता है 2 अक्टूबर 1970 से 18 अक्टूबर 1970 तक। फिर त्रिभुवन नारायण सिंह आते हैं, कमल कमलापति त्रिपाठी आते हैं। फिर आप देखें राष्ट्रपति शासन लग जाता है 12 जून 1973 से 8 नवंबर 1975 तक। फिर हेमंती क्या हेमंती हेमवती नंदन बहुगुणा आती हैं और फिर शासन राष्ट्रपति शासन लग जाता है 3 नवंबर 1975 से 21 जनवरी 1976 तक। फिर नारायण दत्त तिवारी आते हैं और फिर आप देखेंगे राष्ट्रपति शासन लग जाता है 23 अप्रैल 1977 से 22 जून 1977 तक। रामनरेश यादव आते हैं, बनारस बनारसी दास आते हैं। फिर राष्ट्रपति शासन लग जाता है 17 फरवरी 1980 से 9 जून 1980 तक। विश्वनाथ प्रताप सिंह आते हैं, श्रीपति मिश्र आते हैं, नारायण दत्त तिवारी आते हैं, वीर बहादुर सिंह, नारायण दत्त तिवारी। और आप देखेंगे मुलायम फिर मुलायम सिंह यादव होते हैं, कल्याण सिंह आते हैं। कल्याण सिंह के बाद फिर राष्ट्रपति शासन लग जाता है 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से और 4 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक। ये वही समय है जब आप देखिए राम मंदिर आंदोलन चरम पर था, बाबरी मस्जिद गिराई गई थी तो कल्याण सिंह ने इस्तीफा दे दिया था। फिर मुलायम सिंह यादव होते हैं, फिर कुमारी मायावती साहब आती हैं। फिर आप देखें कुमार मायावती के बाद राष्ट्रपति शासन लग जाता है 18 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे से 21 मार्च उन्नीस सौ संतानवे तक। कुमारी कुमारी मायावती फिर आती हैं, कल्याण सिंह आते हैं फिर, और आप देखेंगे कि फिर राम कल्याण सिंह आते हैं, फिर राम प्रकाश गुप्ता आते हैं, राजनाथ सिंह बनते हैं। राजनाथ सिंह भी मुख्यमंत्री रहे हैं उत्तर प्रदेश के। फिर राष्ट्रपति शासन लग जाता है 8 मार्च 2002 से 3 मार्च 3 मई 2002 तक रहता है। कुमारी मायावती आती हैं, फिर मुलायम सिंह यादव आते हैं, कुमारी मायावती आती हैं, अखिलेश यादव आते हैं, फिर योगी आदित्यनाथ आते हैं। देख रहे हैं मुलायम सिंह और कुमार मायावती ने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। कई बार आप देख रहे हैं मुख्यमंत्री बन रहे हैं और अभी तक आप देखिए योगी आदित्यनाथ ही हैं मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि आप 2022 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें भी भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिला और योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बनाए गए। उत्तर प्रदेश के प्रमुख प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष देख लीजिए, राज्य से पुरुषोत्तम दास टंडन, क्या राज्यश्री पुरुषोत्तम दास टंडन, नफीसुल हसन एक कार्यकारी थे, आत्माराम गोविंद खेर, मदन मोहन वर्मा, जगदीश शरण अग्रवाल। और फिर आप देखेंगे कि आत्माराम गोविंद खेर, और फिर आप देखेंगे आत्माराम गोविंद खेर, वासुदेव, ये समझ रहे हैं, वासुदेव बनारसी दास, जगदा जगन्नाथ प्रसाद कार्यकारी थे, श्रीमती मिस ए मिश्र, यादवेंद्र सिंह कार्यकारी थे, धर्म सिंह, न्याज न्याज हसन, हरिकिशन, केसरीनाथ त्रिपाठी, धनीराम वर्मा। और आप देखेंगे तो इनके बारे में याद रखिएगा थोड़ा बहुत आप। फिर B R Verma, B R Verma, फिर आप बी आर वर्मा के बाद आप देखेंगे केसरी केसरी नाथ त्रिपाठी, फिर आप देखें केसरी नाथ त्रिपाठी, डॉक्टर वकार अहमद शाह, माता प्रसाद पांडे और सुखदेव राजभर, माता प्रसाद पांडे, हृदय नारायण दीक्षित। और आप सभी जानते हैं कि अभी कौन है, अभी आपने देखा होगा अध्यक्ष बने हैं, कौन बने हैं? श्री मत श्री सतीश महाना साहब हैं। आप सभी जानते हैं कि ये क्या बने हैं, अध्यक्ष बने हैं। और इनका एक राजनीतिक कार्यकाल आप देखिए निर्विरोध चुने गए हैं, एक बड़े सफल नेता कहे माने जाते हैं। 2022 में ये विधानसभा चुनाव हुए ना, उसके बाद आपको बता दूं, वैसे आप लोगों को उत्तर प्रदेश का जो करंट अफेयर्स कवर किया है ना, उसमें सब आंकड़े अपडेट कर दिए हैं, तो उन्हें जाकर आप लोग जरूर देखिएगा। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सभापति देख लीजिए, चंद्रपाल चंद्रभाल, मुझे लगता है कि इन्हें आप लोग देखते रहिएगा आप लोग, ठीक है। और तो ये चलिए अब व्यवस्थापिका के बारे में बात करते हैं हम लोग। किसके? व्यवस्थापिका के बारे में बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में दो सदनीय व्यवस्थापिका है, विधानसभा और विधान परिषद। आप देखते हैं विधानसभा लोकप्रिय सदन कहलाता है, इसमें 403 सदस्य हैं। एक सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय का मनोनीत होता था, अब नहीं होता है। विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। वह भारत का नागरिक हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, उन सभी योग्यताओं को रखता हो जो संसद द्वारा निर्धारित की गई। राज्यपाल विधान राज्यपाल विधान व विधान परिषद, विधानसभा विधान परिषद एंग्लो इंडियन समुदाय से एक सदस्य को नामित मनोनीत करता था करता था। बहुमत प्राप्त दल का नेता मुख्यमंत्री होता है। मंत्रिमंडल विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। किसके? विधान मंत्रिमंडल विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। विधानसभा का एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होता है। विधान परिषद में सौ सदस्य, इसका विधान परिषद में इसमें निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। एक तीन सदस्य विधानसभा से, एक तीन एक तिहाई सदस्य आप देखें स्थानीय संस्थाओं से, एक तो एक दूसरा भाग सदस्यों शिक्षकों से, और एक बारहवां भाग आप देखेंगे स्नातक जो बच्चे कर लेते हैं उनसे, ठीक है। और एक छठवां भाग सदस्य राज्यपाल द्वारा विशेष क्षेत्र के उल्लेखनीय कार्य वाले व्यक्तियों को मनोनीत करता है। विधान परिषद को उच्च सदन कहा जाता है। जिस तरह से राज्यसभा है ना, उसी तरह से इसे मान लिया जाता है, ठीक है। लेकिन इसके पास वास्तविक कोई शक्ति नहीं होती है ज़्यादा, तो राज्यसभा के पास जाना कहाँ, राज हाँ फिलहाल विधान परिषद की तुलना में आप देखिए राज्यसभा मजबूत रहता है। और देखिए विधान परिषद को खत्म भी किया जा सकता है और नए राज्य किसी राज्य में बनाया भी जा सकता है, सृजन भी किया जा सकता है, तो स्थायी सदन नहीं है, ठीक है। इसे आप देखिए स्थायी एक तरह से भली कह लीजिए आप लोग, लेकिन राज्यसभा को आप देखिए कि कभी खत्म नहीं किया जा सकता है, ठीक है। उसमें आप देखते हैं जो कभी भंग नहीं होती है, इसका सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया था और अब देखेंगे स्थायी सदन है और आप देखिए इसे लेकिन खत्म किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन राज्यसभा स्थायी सदन है लेकिन उसे खत्म नहीं किया जा सकता है। न्यायपालिका राज्य में न्याय व्यवस्था के लिए उच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय की अधीनता में जिला न्यायालय, अन्य न्यायालय आपको देखने को मिलेंगे। उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय इलाहाबाद में है और इसकी खंडपीठ लखनऊ में है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ अठारह सौ छियासठ में हुई थी, बहुत पुराना है, अठारह सौ छियासठ में हुई थी, ये क्वेश्चन पूछ लेता है। जिला न्यायालय प्रदेश न्यायिक जिलों में बटा है जिससे प्रत्येक का नियंत्रण जिला न्यायाधीश द्वारा होता है। न्यायिक सेवा को दो भागों में बांटा गया है, उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सर्विस और उत्तर प्रदेश हायर जुडिशियल सर्विस। तो राजस्व परिषद, ये राजस्व के मामले जिलाधिकारी अधि जिलाधिकारी अतिरिक्त जिलाधिकारी द्वारा निर्णीत होते हैं। आयुक्त और अतिरिक्त आयुक्त अपीलों की सुनवाई करते हैं। राजस्व में सबसे उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय राजस्व परिषद है। और ये आप देखिए उत्तर प्रदेश के लोक आयुक्त हैं, देख लीजिए आप लोग, उत्तर प्रदेश के लोक आयुक्त। पहले आप देखेंगे न्यायमूर्ति श्री विश्व विश्वसंभर दयाल थे, ठीक है, उत्तर प्रदेश के लोक आयुक्त। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में गुरु जस्टिस बीरेन्द्र सिंह नाम खारिज करती हुई यूपी का नया लोकायुक्त अपॉइंट कर दिया है और संजय मिश्रा को नया लोकायुक्त बनाया गया है, ठीक है। तो अभी याद रखिए वर्तमान, मुझे लगता है कि पुराने छोड़िए आप लोग। और उत्तर प्रदेश जनपद बाद ग्राम पंचायतों विकास खंडों की वर्तमान स्थिति, तो ये आप देख लीजिए, ग्राम पंचायतों की संख्या, न्याय न्याय पंचायतों की संख्या, विकास खंडों की संख्या। अगर पूछे तो आप लोग याद रख सकते हैं तो याद रख लीजिए। मेरठ में चार सौ पैंसठ हैं ग्राम पंचायतें, न्याय पंचायतें आप देखें तिरपन हैं, विकास खंडों की संख्या क्षेत्र पंचायतों की बारह हैं, तो ये आप लोग याद रखिएगा। बरेली में एक हज़ार आठ हैं, एक सौ चवालीस, और आप देख रहे हैं पंद्रह। सीतापुर में तेरह सौ हैं, समझ रहे हैं, ग्राम पंचायत में। इलाहाबाद में चौदह सौ पच्चीस, जौनपुर में पंद्रह सौ चौदह, आजमगढ़ में सोलह सौ सत्तर है। करंट को एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। लोकायुक्त, उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त संस्था उत्तर प्रदेश लोकायुक्त उप लोकायुक्त अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर के तहत क्या चौदह सितंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को यह व्यवस्था लागू हुई। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त पद पर पर मध्य प्रदेश के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति सुधीर चंद को सोलह मार्च दो हज़ार चार को नियुक्त किया गया था।
लोक अदालतें, इन अदालतों की उल्लेखनीय विशेषता है कि इनमें अन्य न्यायालयों की भांति वादकारियों को धन का व्यय नहीं करना हो पड़ता है। और वर्तमान समय में अगर उत्तर प्रदेश में देखें तो जनपद तीन तीन स्थायी लोक अदालतों का गठन किया जा चुका है। स्थानीय स्वायत्त शासन, जनसंख्या के आधार पर शहरी और ग्रामीण स्वायत्त संस्थाओं का वर्गीकरण किया गया है, जिला परिषद, ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर महापालिका के रूप में। और उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ चौवन में पंचायती राज प्रणाली का प्रारंभ हुआ था। यह गांव, खंड और जिला स्तर पर स्थानीय स्वायत्त शासन देता है। इस तरह से शक्तियों का विकेंद्रीकरण हो जाए। अब आप देखिए आपके मंत्री साहब हैं, लोकसभा सदस्य हैं या विधानसभा सदस्य हैं, या आप देखिए विधान सदस्य, विधान परिषद का सदस्य या राज्यसभा का सदस्य है, उसे हो सकता है कि इसे गांव की समस्या के बारे में पता हो, लेकिन अधिकतर मामले में यही रहता है कि गांव की समस्याएं क्या हैं क्या नहीं है, इसका वहाँ का स्थानीय नेता ही एक तरह से जानता है। तो सरपंच मुझे लगता है कि बेहतर आप लोग काम कर सकता है वहाँ। और ग्राम पंचायतों की बात करें तो ग्राम पंचायत त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था की सबसे निचले स्तर पर होती है। इसका अध्यक्ष ग्राम प्रधान होता है, जिसका चुनाव ग्राम सभा द्वारा वोट डालकर किया जाता है। इसका कार्यकाल पाँच साल का होता है। अन्य अन्य राज्य में अलग अलग, ठीक है, क्षेत्र पंचायत, क्षेत्र पंचायत द्वितीय स्तर पर होती है। इसकी मुखिया प्रमुख होता है, जिसका चुनाव ग्राम सभा द्वारा चुना जाता है, क्षेत्र पंचायत के सदस्यों द्वारा किया जाता है। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। अलग अलग राज्यों में अलग अलग इसे नाम भी दिया गया। जिला पंचायत, जिला पंचायत त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था के शीर्ष पर होता है। इसके अध्यक्ष का चुनाव जिला पंचायत के लिए चुने गए सदस्यों द्वारा किया जाता है। इसका कार्यकाल भी आप देखेंगे पाँच साल का होता है। फिर राज्यों में गाँवों का प्रबंधन करने के लिए जिला पंचायत की स्थापना की गई। नगर पालिका और नगर महापालिका, उत्तर प्रदेश में नगर स्वायत्त शासन की स्थापना 1916 में संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधिनियम 1916 और संयुक्त प्रांत नगर पालिका अधिनियम 1916 के अंतर्गत की गई। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून उन्नीस सौ चौरानवे पारित किया गया। जिस प्रकार गांव का प्रबंधन जिला परिषद करती है, उसी प्रकार शहरों का प्रबंधन नगर पालिका करती है। एक बात और आपको बता देता हूँ, तिहत्तरवें जो संविधान संशोधन था ये पंचायतों से संबंधित था। नगर निगम, जिन नगरों की संख्या पाँच लाख से अधिक है उन नगरों में नगर निगम का गठन किया जाता है और इन प्रमुख मेयर होता है जिसका चुनाव सीधे जनता से होता है। मेयर का कार्यकाल पाँच साल का होता है। नगर निगम तीन प्रकार के सदस्य होते हैं, निर्वाचित, मनोनीत, पद है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और बदलती रहती हैं तो मुझे लगता है जब पेपर देने जा रहे हैं उस समय देख के जाया करिएगा। नगर पालिका, नगर पालिका का गठन एक लाख से पाँच लाख जनसंख्या वाले नगरों में होता है। नगर पालिका के अध्यक्ष का कार्यकाल भी पाँच साल का होता है। नगर पंचायत, नगर पंचायत का प्रधान इसका अध्यक्ष होता है जिसका चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। इसका कार्यकाल भी पाँच साल का होता है और इसमें निर्वाचित सदस्य दस से कम और पच्चीस से अधिक नहीं हो सकते हैं। नगर पंचायत का गठन पंद्रह हजार से एक लाख आबादी वाले नगरीय क्षेत्र में किया जाता है। नगरीय निकायों के अधिकारिक अधिकारियों का नाम नगर प्रमुख, महापौर जैसे उपनगर प्रमुख, महा उप महापौर, सभासद, पार्षद जैसे मुख्य नगर अधिकारी, ये नगर आयुक्त, अपर मुख्य अधिकारी, अपर नगर आयुक्त, उपनगर अधिकारी, उपनगर आयुक्त, सहायक नगर अधिकारी, सहायक नगर आयुक्त के नाम से जानते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और इस तरह से आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान कंप्लीट हो जाता है। देखते रहिए आप लोग, कुछ सुझाव हो तो बताते रहिए, सवाल हो तो बताते रहिए, ठीक है।